हेलो बच्चों, मेरा नाम है अभिनव पाठक और मैं लेकर आया हूं आपके पास क्लास टेंथ का अगला वन शॉट जिसका नाम है द्विघात समीकरण। ठीक, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। चौथा चैप्टर हम लोगों को दिया गया प्रश्नावली अगर देखेंगे तो चौथी प्रश्नावली हम लोगों को दी गई है अपने बुक में। इससे पहले हम लोग तीन वन शॉट कंप्लीट कर चुके हैं। पहला वन शॉट हम लोगों ने किसका देखा था? वास्तविक संख्याओं के बारे में जाना था। वास्तविक संख्याओं से जो चैप्टर पहला चैप्टर है उसका वन शॉट देखा था। दूसरा वन शॉट हमने देखा था त्रिकोणमिति के परिचय के बारे में, त्रिकोणमिति के परिचय का वन शॉट हम लोगों ने कंप्लीट किया था। तीसरा वन शॉट हम लोगों ने देखा दो चर वाले रैखिक समीकरण के बारे में। इसीलिए हमने चौथा वन शॉट द्विघात समीकरण लिया है, क्योंकि दो चर वाले रैखिक समीकरण मतलब समीकरण की बात हम कर चुके हैं। दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म का जो वन शॉट था वो हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। और मैंने देखा था, सभी के कमेंट्स भी पढ़े थे, मैं जरूर कमेंट्स पढ़ता हूं जब भी आपका लेक्चर कंप्लीट हो जाता है, तो जरूर आप लोग कमेंट्स करके जरूर बताया करो कि कैसा था वन शॉट या कैसा लगा आपको, मैं जरूर उसको देखता हूँ, सबके कमेंट्स में एक बार पढ़ता हूँ। तो कुछ बच्चों की ख्वाहिश थी उसमें कि चौथे चैप्टर का मिल जाए वन शॉट जो हमारे पास द्विघात समीकरण है। वैसे सारे ही आएंगे, कुछ लोग बोल रहे थे चैप्टर वाइज सर चलने चाहिए, हम सारे ही कंप्लीट कराएंगे, ऐसा नहीं दिक्कत है कि आप परेशान ना हो कि चैप्टर वाइज नहीं आएंगे, सारे ही आएंगे। अभी हम द्विघात समीकरण का कर रहे हैं और इसके बाद जो वन शॉट आएगा वो मैं अभी से बता रहा हूं कि आपको वन शॉट बहुपद का ही देंगे, ठीक, क्योंकि ये तीनों चीजें कैसी हैं, ये अगर आप देखो बहुपद है, द्विघात समीकरण है, दो चर वाले रैखिक समीकरण है, कहीं ना कहीं एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, सब में बीजगणित की ही बात हो रही है, तो कहीं ना कहीं एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, तो इनके वन शॉट हम एक साथ करेंगे, ठीक है। तो इसके बाद वन शॉट जो देंगे वो द्विघात का दे, बहुपद का दे देंगे। अभी जो वन शॉट चल रहा है वो हमारे पास द्विघात समीकरण का वन शॉट चल रहा है, ठीक है। और आपके हाफ ईयरली एग्जाम भी अभी चल रहे हैं, अभी जो सबके किसी के चल रहे हैं, किसी के होने हैं आठ दस दिन के अंदर ही, तो ये स्टार्टिंग के चैप्टर के वन शॉट हमने इसी वजह से दे रहे हैं ताकि आप लोग इससे रिवीजन कर सकें, अपना अपना रिवाइज कर लें एक बार चैप्टर को। और मैं जो वन शॉट बनाता हूं उसमें ऐसा नहीं कि कोई भी टॉपिक छोड़ देता हूं, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी कराता हूं, और जितने भी आपके टॉपिक हैं, जितने भी चैप्टर में टॉपिक दिए गए उस उस पूरे चैप्टर की बात करें, उस पूरे चैप्टर में जो भी लॉजिक्स है वो सारे हम यहाँ पर क्लियर करते हैं। उसके बाद ही हम अपना वन शॉट कंप्लीट मानते हैं। तो चलते हैं आज स्टार्ट करते हैं फिर बिना किसी देरी के द्विघात समीकरण, क्वाड्रेटिक इक्वेशन इंग्लिश में बोलते हैं, इसी के बारे में आज चर्चा करनी है। बेहद इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इससे एक लॉन्ग क्वेश्चन भी बनता है और शॉर्ट में भी क्वेश्चंस आते हैं। तो क्या पढ़ना है, क्या क्या बातें करनी है, वो पहले हम जान लेते हैं कि इस चैप्टर में हम लोग क्या क्या बातें करने वाले हैं। तो पहले अगर हम स्टार्टिंग की बात करें तो हम लोग क्या क्या जानेंगे। तीन चीजें हैं इसमें, तीन प्रश्नावली दी गई है। अगर आप खोलोगे तो आप बुक खोलोगे तो देखोगे कि वहां पर तीन प्रश्नावली है। पहली प्रश्नावली हमारे पास है एक 4.1, 4.2 और 4.3। 4.1 में हम द्विघात समीकरण के बारे में जानते हैं, इसका परिचय जानते हैं कि द्विघात समीकरण होता क्या है, इसका मानक रूप कैसा है, कैसे पहचानेंगे कि ये द्विघात समीकरण है। और किसी भाषा संबंधी प्रश्न भी दिया जाता है कि भाषा के माध्यम से द्विघात समीकरण का निर्माण करना केवल सिखाया जाता है कि कैसे आप द्विघात समीकरण बनाते हैं सिर्फ लैंग्वेज को पढ़कर। उसकी बात हम 4.1 में करेंगे, उस पर आधारित हम प्रश्न भी करेंगे। दूसरी बात करें द्विघात समीकरण के हल की, तो दूसरा हमें जो अगर हम दूसरी प्रश्नावली हमें जो दी गई है 4.2, इसमें हम क्या करेंगे, इसी द्विघात समीकरण का हल जानेंगे कि कैसे द्विघात समीकरण हल किए जाते हैं। इससे पहले इसमें दो विधियां होती थी, तीन विधियां होती थी बेसिकली। एक होती थी हमारे पास गुणनखंड विधि, पूर्ण वर्ग विधि और द्विघात समीकरण सूत्र द्वारा, द्विघाती सूत्र द्वारा या श्रीधराचार्य सूत्र बोलते थे। अब लेकिन पूर्ण वर्ग विधि हटा दी गई है। हमारे पास कौन कौन सी विधि है? एक तो गुणनखंड विधि है, ठीक, गुणनखंड विधि है ही, केवल एक ही विधि है। अगर देखी जाए तो केवल एक ही विधि दी गई है कि गुणनखंड विधि द्वारा आप द्विघात समीकरण को हल करना जानिए, ठीक, उसी को बस दिया गया है। दूसरी हम द्विघात सूत्र भी देख लेंगे क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है श्रीधराचार्य सूत्र जो है, क्योंकि उसका उपयोग हमें आगे इलेवेंथ में भी और ट्वेल्थ में भी करना है, और उसके अलावा यहीं इसी चैप्टर में जब मूलों की प्रकृति पढ़ेंगे तो वहां भी इसको हमें जानना ही पड़ेगा, सीखना ही पड़ेगा, और बेहद इंपॉर्टेंट है और बेहद इससे भी सिंपल है द्विघात समीकरण से, बस एक सूत्र ही है वहां पर जो है, तो इसे बोलते हैं द्विघात सूत्र, द्विघाती सूत्र या द्विघात सूत्र जो भी बोल सकते हो, और वैसे श्रीधराचार्य सूत्र भी बोलते हैं, वो भी आप बोला जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं। तो दो चीजें इसमें जान लेंगे, एक तो गुणनखंड विधि सीखेंगे जो कि अपने है भी सिलेबस में, उससे क्वेश्चन भी आएगा, और द्विघाती सूत्र के बारे में भी सीख लेंगे क्योंकि इसमें यूज होना है और आगे भी आपको बहुत काम आने वाला है। और अंतिम चीज बचती है 4.3 में, जहां हम जानेंगे मूलों की प्रकृति। मूल क्या होते हैं? अच्छा, जैसे हमने ये लिखा द्विघात समीकरण का हल, तो जो हल निकालते हो द्विघात समीकरण में, जो कुछ मान निकालते हो, कोई भी चर का जो मान निकलेगा वही उसके हल होते हैं, वही उसके मूल होते हैं। सिंपल मूल और हल का मतलब एक ही है। जैसे कि आप बहुपद में शून्यक पढ़ते हो तो शून्यक भी क्या होते हैं, उसी बहुपद के हल होते हैं, उसी बहुपद के आप मूल भी बोल सकते हो। इसी प्रकार मूल क्या है, उसी द्विघात समीकरण के हल है, जो मान निकल कर आते हैं वही मान उसके मूल कहलाते हैं। ठीक, चलते हैं फिर बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं अपने लेक्चर को, बेसिक से चलेंगे और पूरा चैप्टर अच्छे से कंप्लीट करेंगे। तो आ जाइए सभी लोग, स्टार्ट कर रहे हैं अपने लेक्चर को। सबसे पहले जो बात करनी है हम लोगों को, वो बात करनी है द्विघात समीकरण के बारे में कि द्विघात समीकरण होता क्या है, इसका मानक रूप कैसा है, उसके बारे में पहले चर्चा करनी है। सीधी सी बात ये समझते हैं। ठीक, समीकरण के बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं कि समीकरण कैसे पहचानते थे। सर समीकरण हम पहचानते थे बराबर के चिन्ह से। कैसे कि सर बराबर का चिन्ह लगा होता था, उसके एलएचएस में कुछ लिखा होता था बाएं पक्ष में, और उसके दाएं पक्ष में कुछ लिखा होता था, इससे हम समीकरण को पहचान लेते थे। ठीक, समीकरण पहचानने की बस एक ही ट्रिक है, एक ही मेथड है, जहां भी आपको ये इक्वल, जो ये समानता के चिन्ह को हमारे पास प्रदर्शित करता है, इक्वल का चिन्ह जहां भी आपको लगा मिलेगा आप उसको समीकरण ही बोलेंगे। बेसिक यही ट्रिक है। ठीक, तो इक्वल का चिन्ह जहां पर लगा होता है उसे ही हम समीकरण बोलते हैं। अब बात आ गई द्विघात की, तो मतलब कि ऐसा समीकरण होगी जिसमें दो घात होगी, चर की अधिकतम घात कितनी होगी, दो होगी। द्विघात समीकरण का जो बेसिक मतलब है यहां पर क्या मतलब है कि सर चर जो होगा, चर की अधिकतम घात अधिकतम घात दो होगी, ठीक, क्योंकि द्विघात लगा है इस वजह से, ठीक, दो होगी। तो जब चर की किसी भी समीकरण में जब चर की अधिकतम घात दो होती है तो उसे हम द्विघात समीकरण बोलेंगे। फॉर एग्जाम्पल एक समीकरण मैंने लिखा थ्री एक्स स्क्वायर प्लस का फोर एक्स माइनस का सिक्स इक्वल टू जीरो, एक हमने द्विघात समीकरण लिखा। इसमें आपको दिख रहा है कि चर की अधिकतम घात दो है। चर के बारे में पता है, पिछले पहले वन शॉट में भी बताया था। चर एक्स यहाँ पे लगा है, ये वाई के रूप में भी हो सकता है, ये जेड के रूप में भी हो सकता है, वो पी क्यू कुछ भी लिख सकता है, यू वी. चर ऐसी राशि होती है जिसका मान समय के साथ परिवर्तित होता रहता है, जिसका मान निश्चित नहीं होता है। ये तीन चार छह क्या है, ये अचर मान है। एक्स स्क्वायर, ये एक्स जो लिखा है ये क्या है, सब चर है, किनका मान निश्चित नहीं है, कुछ भी हो सकता है, ठीक। तो चर वो राशि है जिनका मान निश्चित नहीं है। ये x के रूप में लिखी है, ऐसा हम ऐसा भी लिख सकते हैं कि इसको हम y के रूप में लिख दें, three y square four y minus six equal to zero. इसको हम z के रूप में भी लिख सकते हैं, four z minus six equal to zero. तो उसके लिए नहीं परेशान होना है। चर की जो अधिकतम घात होगी वो आपको देखनी है, वो दो होगी, ठीक। ये बात क्लियर है, कोई दिक्कत यहाँ तक, कोई समस्या? अब इस समीकरण की छोटी सी थोड़ी थोड़ी बातें समझ लेते हैं। इस समीकरण में चर की अधिकतम घात कितनी है, दो। बाकी छोटे वाले को नहीं देखना, x की घात वन है, यहाँ पे x की घात जीरो होगी क्योंकि उसकी वैल्यू वन होती है, उससे कोई दिक्कत नहीं। लेकिन हमें सबसे ज्यादा देखना किस पे कि चर जो लगा उसकी अधिकतम घात कितनी होनी चाहिए, दो। तो ये क्या है, द्विघात समीकरण है जो पूरे रूप में हमें दिया गया है। ऐसा भी हो सकता है, ये कोई जरूरी नहीं, ऐसा भी हो सकता है कि थ्री एक्स स्क्वायर प्लस का फोर एक्स इक्वल टू जीरो लिख दे, ये माइनस सिक्स वाला टर्म ना हो, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन चर की अभी भी अधिकतम घात दो है तो ये भी द्विघात समीकरण है। ऐसा भी हो सकता है कि केवल थ्री एक्स स्क्वायर और minus six equal to zero लिख दे, ये फोर एक्स वाला टर्म भी ना हो, कोई दिक्कत नहीं, फोर एक्स वाला पद ना हो, तो भी ये क्या है, द्विघात समीकरण है, क्योंकि चर की अधिकतम घात दो है। ऐसा भी हो सकता है कि ये three x square equal to zero, तो ये भी एक द्विघात समीकरण है। यहाँ पर जो x चर था उसकी अधिकतम घात हमारे पास दो वाला हमें पद अभी मिल रहा है, मतलब कि द्विघात समीकरण है। लेकिन अगर हम ये लिख देंगे four x minus six equal to zero, तो ये एक द्विघात समीकरण नहीं है, क्योंकि यहाँ पर चर की अधिकतम घात दो नहीं है, यहाँ पर अधिकतम घात कितनी है, एक है। या फिर हम ऐसा लिख दें कि फोर एक्स क्यूब प्लस का थ्री एक्स स्क्वायर प्लस का फोर एक्स माइनस का सिक्स इक्वल टू जीरो, तो ये भी एक द्विघात समीकरण नहीं, क्योंकि चर की हम क्या देखते हैं, अधिकतम घात। अधिकतम घात यहाँ पर कितनी हो गई, तीन, दो तो है, थ्री एक्स स्क्वायर वाला टर्म है, लेकिन चर की जो अधिकतम घात हो गई वो तीन हो गई। सबसे ज्यादा घात वाला चर कौन सा है, वो घात तीन का हमें दिख रहा है सर कि ये फोर एक्स क्यूब है, मतलब कि यह एक द्विघात समीकरण नहीं है। सीधी सी बात, द्विघात समीकरण हमें कब मिलेगा, जब चर की अधिकतम घात दो, बाकी अधिकतम घात वाला कोई अन्य चर ना हो, न्यूनतम घात वाले चर हो या ना हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक। यहां तक बात क्लियर हो गई सभी को। अब चलते हैं आगे, इसके मानक रूप की बात करें तो इसका मानक रूप क्या होता है, मानक रूप, ठीक, मानक रूप हम इस स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखते हैं कि सारे पद होने चाहिए, मतलब स्क्वायर वाला, फिर x की घात वन वाला, फिर x की घात जीरो वाला, मतलब कांस्टेंट पद भी, x की घात वन वाला भी, x की घात दो वाला। तो ये कैसे लिखते हैं, ए एक्स स्क्वायर प्लस का बी एक्स प्लस का c इक्वल टू जीरो। ठीक, कोई दिक्कत नहीं। ये इसका मानक रूप होता है जिसमें सारे पद दिख रहे हैं कि घात दो से स्टार्ट हुआ, फिर घात वन और फिर ये घात जीरो और बस कांस्टेंट वाले पद तक हम चले गए। ठीक, इक्वल टू जीरो यही दिखा रहा है कि ये समीकरण है। यहां पर ए बी सी क्या है, ए बी सी वास्तविक संख्या है। क्या है, ए बी सी क्या है, जहां ए कॉमा बी कॉमा सी वास्तविक संख्याएं हैं, वास्तविक संख्याएं हैं। वास्तविक संख्याओं के बारे में हम लोग सारी चीजें जानते ही हैं, तो ये क्या है, वास्तविक संख्या है। और एक बेहद इंपॉर्टेंट चीज कि ए का मान कभी जीरो के इक्वल नहीं होगा, बी सी जीरो हो सकते हैं, ये आपने देखा। यहां पर अगर देखो तो सी की वैल्यू जीरो है, ए की वैल्यू कितनी है, तीन है, बी की वैल्यू कितनी है सर, बी की वैल्यू चार है। ठीक, ए की वैल्यू तीन, बी की वैल्यू चार, सी है ही नहीं तो मतलब कि जीरो है। यहां पर देखो, यहां पर ए की वैल्यू कितनी है, तीन है, यहां पर बी की वैल्यू जीरो है और सी की वैल्यू कितनी हो गई, माइनस का छह, चिन्ह सहित लेते हैं तो माइनस का छह। अब यहां पर देखो तो ए की वैल्यू तो तीन है लेकिन बी की वैल्यू जीरो हो गई और सी की वैल्यू जीरो हो गई। ठीक, यहां पर ए की वैल्यू तीन है, बी की वैल्यू चार है और सी की वैल्यू कितनी हो गई, माइनस का छह हो गई। आप देख रहे हैं कि ए हर जगह है, ए कभी भी जीरो के बराबर नहीं है, तीन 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 तीन, मतलब ए तो कभी जीरो के बराबर होगा ही नहीं। क्यों? क्योंकि ए अगर जीरो हो गया, ये अगर जीरो हो गया तो यहां पर जीरो आ जाएगा पूरा, क्योंकि इसके साथ गुणा में है, प्लस बचेगा बी एक्स प्लस बचेगा सी इक्वल टू जीरो। और हमने बताया कि द्विघात समीकरण में चर की अधिकतम घात दो होती है। अब यहां चर की अधिकतम घात कितनी बची, सिर्फ एक बची, तो ये द्विघात समीकरण ही नहीं रहा। अगर द्विघात समीकरण नहीं रहा तो इसकी परिभाषा कैसे ये फॉलो होगी, तो परिभाषा तभी फॉलो होगी जब ए का मान कभी जीरो के इक्वल ना हो। अगर ए जीरो हो गया तो ये पूरा पद जीरो हो जाएगा, इससे ये द्विघात समीकरण नहीं बचेगा, पता नहीं कौन सा समीकरण बचेगा, ये एक घर एक घात में बचेगा, रैखिक समीकरण हो जाएगा। तो हमें चाहिए द्विघात समीकरण। और ये क्या लिखे होते हैं, ये हमारे पास उसके गुणांक होते हैं एबीसी, वो आप देख ही सकते हो, वो तुलना करके हम निकाल लेंगे। तो ये बेसिक बेसिक सी बात हो गई द्विघात समीकरण के बारे में। ये हमारे पास द्विघात समीकरण का मानक रूप है, a x square plus b x plus c equal to zero. ठीक, अब यहाँ पे कभी बी वाला टर्म जीरो होगा तो a x square plus c equal to zero होगा, कभी सी वाला टर्म जीरो होगा तो a x square plus b x equal to zero हो जाएगा, कभी हमारे पास ये दोनों जीरो होंगे तो x square equal to zero हो जाएगा। बस यही तीन रूप में मिलेगा समीकरण। अब इस पर आधारित प्रश्न कैसे बनते हैं, तो इस पर जो प्रश्न बनते हैं उनकी हम बात करते हैं डायरेक्टली, सीधे जो क्वेश्चंस लाए हैं कुछ, कि क्वेश्चन कैसा बनता है। क्वेश्चन कुछ इस रूप का बनेगा। एक तो ये बनेगा कि आपको पहचान के बताना पड़ेगा, 4.1 एक्सरसाइज में जो क्वेश्चन है इन्हीं दो तीन क्वेश्चन करेंगे, इसी से पूरी एक्सरसाइज कंप्लीट हो जाएगी। कह रहा है आपको देख के ये बताना होगा कि ये द्विघात समीकरण है या नहीं, क्योंकि डायरेक्टली रूप में नहीं दिए हैं। देखो कुछ भी लिखा हुआ है, कुछ गुणा जोड़ घटाने भाग में लिखे हुए हैं, और इनको देखकर हमें बताना है कि ये द्विघात समीकरण है या नहीं। वो कैसे निकलेंगे, इनको हल करके। जब इनको सिंप्लीफाई करके एक रूप में लाएंगे, इस मानक रूप के पदों में बदलेंगे, जो मानक रूप अभी पढ़ा, तो उस मानक रूप में जब ये सेटिस्फाइड होंगे कि एक्स चर की अधिकतम घात दो है, बस हम कह देंगे द्विघात समीकरण है, अन्यथा नहीं है। और दूसरा बनता है इस प्रकार का प्रश्न कि हमें समीकरण का निर्माण करना होगा, द्विघात समीकरण का सिर्फ निर्माण करना होगा, अभी हल करना नहीं सीखना है 4.1 में। तो चलते हैं, पहले सीखते हैं कि हमारे पास ये कैसे हम पहचानेंगे कि ये द्विघात समीकरण है या नहीं। पहला वाला उठाते हैं, पहला वाला हम कर रहे हैं, ठीक, पहला वाला लिख लेते हैं एक बार, two x minus one x minus three equal to x plus five. मैंने सारे टफ वाले क्वेश्चन लिए हैं ताकि आप आसान वाले तो सारे लोग कर ही लोगे, तो मैं जितने अच्छे क्वेश्चन हो सकते थे अच्छे लेवल के, सारे हमने अच्छे लेवल के क्वेश्चन लिए हैं जो बेहद इंपॉर्टेंट है और जिसमें लोग फंसते रहते हैं, इस वजह से मैंने वही क्वेश्चन लिए। तो बस आप ध्यान से देखते रहिए, पूरे लेक्चर को फोकस होकर एक बार देख लीजिए। ज्यादा बड़ा लेक्चर नहीं होगा, बहुत छोटा लेक्चर होगा, डेढ़ डेढ़ घंटे के आसपास होगा, लेकिन पूरा रिवाइज हो जाएगा, ये मेरी गारंटी है। बस एक बार आप पढ़ के जाएंगे पूरा लेक्चर, हाफ ईयरली का एक एक क्वेश्चन करके आएंगे जब आपका एग्जाम होगा, ठीक है। चलते हैं, ईयरली होगा तब तो करेंगे ही। Two x minus one x minus three गुणा करते हैं, टू एक्स का पहले एक्स माइनस थ्री में, तो टू एक्स का पहले होगा, गुणा करना तुम लोग को आता है, नाइन से सीख रहे हैं, खूब गुणा करना आता है। पहले टू एक्स का एक्स माइनस थ्री में, तो टू एक्स स्क्वायर, फिर टू एक्स का दो तीन छह एक्स माइनस का, फिर माइनस के वन का तो माइनस का एक्स और प्लस का थ्री इक्वल टू आ जाओ, एक्स का इसमें एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स <coughs> माइनस का फाइव एक्स प्लस का फाइव एक्स और माइनस का फाइव, ये आ गया। एक्स स्क्वायर वाले एक साथ ले लेते, two x square x square एक साथ ले आओ तो कितना हो जाएगा हमारे पास, एक्स स्क्वायर इधर आएगा, ये माइनस का एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। ये सिक्स एक्स है, ये एक्स है, ठीक, माइनस एक्स, ये माइनस एक्स काट लो, ये माइनस एक्स है, ये माइनस एक्स है, काट दो। ये माइनस सिक्स एक्स है, इधर आएगा ये, तो ये माइनस सिक्स एक्स है और फाइव एक्स को इधर ले आते हैं तो माइनस का फाइव एक्स हो जाएगा। ये प्लस का तीन है, इधर आएगा ये माइनस का फाइव तो प्लस का फाइव हो जाएगा और इक्वल टू हमारे पास जीरो हो जाएगा, ठीक। हमने ये भी इधर ले लिया, ये भी इधर ले लिया, ये भी इधर ले लिया, तो इधर क्या बचा, जीरो, तो जीरो लिख दिया। क्लियर है यहाँ तक, कोई दिक्कत कोई समस्या? अब यहाँ पर क्या हुआ, एक्स स्क्वायर हो गया, two x square minus x square minus six x minus five x minus का इलेवन एक्स हो गया, पांच और तीन आठ हो गया, इक्वल टू जीरो। अब ये देख के बताओ क्या द्विघात समीकरण है ये? सर हमें ये तो देख के लग रहा है कि द्विघात समीकरण है। सर चर की अधिकतम घात दो है, बाकी हमें पूरे पद भी दिख रहे हैं, बी एक्स और सी एक्स भी हमें बी एक्स और सी भी हमें दिख रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। X square minus eleven x plus आठ इक्वल टू जीरो एक द्विघात समीकरण है। सर हम कह सकते हैं क्योंकि चर की अधिकतम घात हमारे पास कितनी है, सर चर की अधिकतम घात हमारे पास दो है, तो हाँ ये द्विघात समीकरण है।
पहला वाला सॉल्व हो गया। बस ऐसे ही क्वेश्चन सॉल्व करने, बिल्कुल जल्दबाजी नहीं, आराम से एक एक क्वेश्चन खोलिए। चिन्ह का बहुत ध्यान रखिए कि चिन्ह कैसा आ रहा है, कब प्लस माइनस है, बस, और क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा आपका। चले अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, दूसरा वाला करते हैं। एक्स स्क्वायर माइनस का two x equal to minus two और थ्री माइनस एक्स, करते हैं गुणा। ये हो गया एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स, माइनस टू का इसमें गुणा करेंगे माइनस का छह, माइनस टू का माइनस एक्स में होगा तो प्लस का टू एक्स हो जाएगा, ठीक। ये आ गया x square minus two x, ये भी इधर ले आया तो ये भी माइनस का टू एक्स हो जाएगा, माइनस छह इधर आया प्लस का छह हो गया इक्वल टू जीरो, तो एक्स स्क्वायर माइनस का फोर एक्स प्लस का छह इक्वल टू जीरो। हाँ सर ये भी द्विघात समीकरण है, दिख रहा है द्विघात समीकरण है, चर की अधिकतम घात दो है, कोई दिक्कत नहीं, ये भी सर एक द्विघात समीकरण है, तो ये भी लिख देंगे हाँ सर द्विघात समीकरण है। चलो तीसरा करो, तीसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, तीसरा करते हैं, तीसरा करते हैं एक्स स्क्वायर इधर खोलना है, इधर तो बना ही है पहले से, इधर ही केवल खोलना है, इसी का होल स्क्वायर खोलना है। जैसे इधर भी ये बना था सिर्फ इधर खोलना था, तो इधर जो बना है उसको ऐसे ही रहने देते हैं, एक्स स्क्वायर, ये सेकेंड हो गया। थर्ड वाला कर रहे हैं, थर्ड वाला क्या कह रहा है, एक्स स्क्वायर प्लस का थ्री एक्स प्लस का one equal to x minus two का होल स्क्वायर। इधर तो बना, इधर नहीं छेड़ो कुछ, इधर ऐसे रहने दो, x square plus three x plus one ऐसे रहने दो। इसको खोल देते हैं, a square a square a minus b के होल स्क्वायर से ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर, दो का स्क्वायर चार, माइनस का टू ए बी, दो दूना चार एक्स, ठीक, दो दूना चार होता भाई, दो दूना चार एक्स। अब ये कितना हो गया एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट जाएगा, इधर भी प्लस का है, इधर भी प्लस का है, कट जाएगा। ये बचा थ्री एक्स, इधर ले आओ, ये हो जाएगा प्लस का फोर एक्स, ये प्लस का वन, फोर इधर ले आओ तो माइनस का फोर इक्वल टू जीरो, तो थ्री एक्स और प्लस फोर एक्स हो जाएगा सेवन एक्स इक्वल टू, ये भी हो जाएगा माइनस का थ्री इक्वल टू जीरो। तो क्या ये द्विघात समीकरण है, क्या ये द्विघात समीकरण है तीसरा वाला? नहीं सर, ये तो द्विघात समीकरण नहीं है, क्योंकि यहाँ पर चर की अधिकतम घात एक है, अतः हम ये बोलेंगे कि ये द्विघात समीकरण नहीं है। तो ऊपर वाले तो दोनों थे, लेकिन तीसरा वाला द्विघात समीकरण नहीं था। लेकिन ये हम तभी पता लगा सकते हैं जब इसको हम खोलेंगे। ऐसे देखने से तो आपको सारे ही लग रहे हैं कि द्विघात समीकरण है, हो सकता है ये ना भी लग रहा हो क्योंकि इसमें एक्स स्क्वायर कहीं नहीं दिख रहा, लेकिन इसमें एक्स स्क्वायर था, इसमें एक्स स्क्वायर था, तो मतलब लग रहा था कि हो जाएगा, लेकिन इधर से एक्स स्क्वायर के साथ वो कैंसिल हो जाएगा। तो ये बाद में कैंसिल कब होगा, जब हम खोलेंगे तभी तो पता चलेगा ना। तो जब खोला तो देखा कि एक्स स्क्वायर तो सर कैंसिल हो रहा है, मतलब कि द्विघात समीकरण है ही नहीं। तो ये हमें हमेशा प्रश्न को पूरा सिंप्लीफाई कर लेना, उसके बाद ही लिखना है कि है या नहीं है, बस आराम से। और बाकी सिंपल है, ये गुणा भाग जोड़ घटाना आता ही है आपको, ये सब आसानी से कर ही लोगे, उसमें कोई दिक्कत की बात ही नहीं है, ठीक है। चले अगला, इसका सेकेंड टाइप वेरिएंट जो बनता है, इसी प्रश्नावली में दूसरे टाइप का क्वेश्चन जो बनता है वो समीकरण के निर्माण करने पे बनता है। अभी हल नहीं करना है, सिर्फ निर्माण करना है क्वेश्चन को पढ़कर। क्या कह रहा है, कैसे करना होता है, देखते हैं, पढ़ते हैं।
कह रहा है निम्न स्थितियों में द्विघात समीकरण को रूप में व्यक्त करना है, हमें कोई दिक्कत नहीं, व्यक्त करेंगे। कह रहा है दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांकों का गुणनफल 306। इन सब बातों का बहुत मतलब आता है जब लिखता है दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक, दो क्रमागत विषम पूर्णांक, दो क्रमागत सम पूर्णांक, तो इन सब का मानने वाला जो प्रोसेस है वो आपको एकदम दिमाग में बैठ जाना चाहिए कि हर एक्सरसाइज में कहीं ना कहीं काम आ जाता है। कभी बहुपद में आ रहा होता है, कभी चल रहा होता है, कभी द्विघात समीकरण में चल रहा है, अभी दो चर वाला रैखिक समीकरण चला था वहां भी मानने को आता है। तो जब भी, और ये आगे आता रहेगा इलेवन ट्वेल्थ में, तो इसका कॉन्सेप्ट हमेशा पकड़ लेना है कि हम कैसे मानते हैं, कब हम क्या मानते हैं, किस प्रोसेस से मानते हैं। उससे क्या होगा कि उससे आपका ये लॉजिक क्लियर रहेगा कि कब हमें क्या करना है। अब यहां पर बात करी गई है दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांकों के बारे में। पूर्णांक क्या होते हैं? अच्छा, पूर्णांक तो आपको पता है कि पूर्णांक सर हम जैसे हम संख्या रेखा बनाते थे सर, तो संख्या रेखा पर ये जीरो होता था, इधर plus one plus two plus three, इधर minus one minus two minus three, और इधर प्लस अनंत तरफ, इधर माइनस अनंत। तो ये जो धनात्मक पूर्णांक हो जाते थे सर ये वाले, और ये ऋणात्मक पूर्णांक हो जाते थे। जीरो ना तो धनात्मक था ना ऋणात्मक था, ये वास्तविक संख्याओं में हमने सब सीख लिया था। तो धनात्मक पूर्णांक कौन से होते हैं सर? धनात्मक पूर्णांक हमारे पास ऐसे one two three four five six dash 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 ऐसे चलते चले जाएंगे, ये होते हैं। तो अगर दो धनात्मक पूर्णांक क्रमागत मानने हैं, मतलब क्रमागत का मतलब क्या, एक ही क्रम में, एक के बाद जैसे दो, या दो के बाद तीन, या तीन के बाद चार, तो आप कैसे मानेंगे? अगर हम इसको मान लो किसी को भी एक को x मान लें, तो अगला हमें कैसे मिल रहा है, x प्लस वन करने पर मिल रहा है। मान लो हमने पहला वन हमने लिया था, वन को हमने x मान लिया, तो हमें क्रमागत अगला पूर्णांक कब मिलेगा, जब इस वन में हम एक ऐड करेंगे। वन को हमने क्या माना, x, तो x में जब एक ऐड कर दोगे तो हमें अगला क्रमागत पूर्णांक मिल जाएगा। ये कोई जरूरी नहीं वन, आप बीच का कोई मान लो, इसको अगर आपने x माना तो अगला पांच हमें कब मिलेगा, क्योंकि क्रमागत चाहिए तो x प्लस वन करने पर मिलेगा। तो क्रमागत पूर्णांक हम कैसे मानेंगे, हम लिखेंगे माना, लिखते हैं यहां पर प्रश्न का हल लिख रहे हैं, माना क्रमागत, बहुत आसान क्वेश्चन है, बस मानने का तरीका एक बार दिमाग में डाल लो। मांगा क्रमागत धनात्मक पूर्णांक x तथा x प्लस वन है। ठीक, हमने मान लिया कि x और x प्लस वन जो है वो क्रमागत पूर्णांक, क्रमागत मतलब होता है क्रम में आया हुआ। तो अब प्रश्नानुसार अगर बात करो तो कह रहा है दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांकों का गुणनफल 306। तो प्रश्नानुसार हम लिखेंगे, प्रश्नानुसार क्या लिखेंगे कि x और x प्लस वन दोनों पूर्णांकों का जब हमने गुणा किया, x का x प्लस वन में गुणा किया, ये तो कह रहा है गुणनफल किसके बराबर आ रहा है, 306 के बराबर आ रहा है। X का इसमें गुणा कर दो तो x square plus x equal to तीन सौ छह।
ये कितना आ जाएगा, x square plus x minus तीन सौ छह इक्वल टू जीरो। बन गया ना द्विघात समीकरण। बस यही तक करना है हमें। क्या करना है, हमें इसको द्विघात समीकरण के रूप में व्यक्त करना था, व्यक्त कर दिया, x square plus x minus तीन सौ छह इक्वल टू जीरो। इतना सिंपल कॉन्सेप्ट है, आराम से किया जा सकता है, कुछ नहीं, बस एक लाइन का मतलब है कि क्या मानना है। एक्स एक्स प्लस वन माना, आप यहाँ पे वाई वाई प्लस मान सकते हो, जेड जेड प्लस वन मान सकते हो। एक्स मानते रहते हैं, स्टैंडर्ड फॉलो करते हैं कि एक्स पहले मानते हैं इसलिए एक्स और एक्स प्लस वन निकला है। आप p plus p plus one मान लो, जो आपके दिमाग में लगे वो मान लो, उसकी कोई दिक्कत नहीं। तो बस ये प्रोसेस है, स्टैंडर्ड है, तो एक्स और एक्स प्लस वन हमने मान लिया, ठीक है। तो ये इस टाइप से हम क्या करेंगे, समीकरणों का निर्माण करते रहेंगे। सेकेंड टाइप थोड़ा सा अच्छे लेवल का लेते हैं, ये तो हो गया सिंपल वाला, थोड़ा सा और अच्छा होगा। हाँ ये थोड़ा अच्छा है। क्या कह रहा है देखो, उदाहरण दिया गया है आपकी एनसीईआरटी में, कह रहा है जान और जीवंती दोनों के पास कुल मिलाकर 45 कंचे हैं। दो लोग हैं, हम और तुम दो लोग हैं, दोनों के पास 45 कंचे हैं मिलाकर, वो कैसे भी हो सकते हैं, वो 20-25 होकर हो सकते हैं, वो कैसे करके 45 है टोटल मिला के, ठीक है। दोनों पांच पांच पंचे खो देते हैं, पांच पांच कंचे खो दिए उसने, ठीक। मतलब आपके पास अगर 20 थे और मेरे पास 25 थे, तुमने भी 5 खो दिए तो तुम्हारे पास 15 बचे 20 से, हमने 5 खो दिए 25 थे 20 बचे, मतलब 15 और 20 बचे। सिंपल सा एक मेथड मार रहे हैं कि इतने थे और इतने बचे। अब क्या कह रहा है आगे, आगे ये कह रहा है कि दोनों पांच पांच खो देते हैं और अब उनके पास कंचों की संख्या का गुणनफल 124 है। इस बात को हमें क्या करना है, समीकरण के रूप में दर्शाना है। अब जो संख्या, अब जो बच, कच्चे बचे कंचे हैं उनका जो गुणनफल आ रहा है वो 124 के बराबर आ रहा है, तो हमें इसको समीकरण के रूप में निर्माण करके लिखना है। ये सब बातों का, अभी तो संख्याओं में बात हो रही है। लिखते हैं क्या है, कौन लोग थे, जान और जीवंती दो लोग थे। माना, हल कर रहे हैं इसको, डायरेक्टली लिखते हैं, सॉल्व करते हैं। हम मान लेते हैं कि जॉन के पास एक्स कंचे थे और जीवंती के पास वाई कंचे थे, कोई दो अलग अलग संख्याएं थी, वो कुछ भी हो सकती है, एक्स का मान कुछ भी हो सकता है, वाई का मान कुछ भी हो सकता है, बस दोनों मिलाकर वो 45 हो रहे होंगे। लिखते हैं, माना जॉन और जीवंती दोनों के पास एक्स तथा वाई कंचे थे, हमने ये मान लिया। उनके पास पहले जो कंचे थे वो एक्स तथा वाई थे, हमने मान लिया जान और जीवंती दोनों के पास एक्स तथा वाई कंचे थे, ठीक, दोनों के पास एक्स और वाई कंचे थे, ठीक। जॉन के पास एक्स थे और जीवंती के पास वाई थे, हमने मान लिया। अब कह रहा है कि दोनों को मिलाकर 45 कंचे थे इनके पास, तो x प्लस वाई एक समीकरण तो यहां से बन जाएगा कि x plus y equal to पैंतालीस है।
इसको हमने समीकरण एक दे दिया क्योंकि जॉन के पास हमने x माना है, जीवंती के पास y माना है, तो दोनों समीकरणों का जो योग है, मतलब दोनों लोगों की संख्याओं का योग है, दोनों पास दोनों लोगों के पास जो कंचों का योग है x और y, वो 45 के बराबर है। ठीक है, यही तो बोला उसने। फिर इसने कहा कि दोनों ने पांच पांच कंचे खो दिए। लिखते हैं यहाँ पर, जब पांच पांच कंचे खो दिए, जब लिखते हैं पांच पांच कंचे खोने के बाद, कंचे खोने के बाद क्या कंडीशन बनी उसकी बात करते हैं। जब पांच पांच कंचे खो दिए, सीधी सी बात समझो, जॉन के पास पहले कितने थे एक्स, तो कितने बचे जॉन के पास, पहले लिखते हैं जॉन के पास, तो जॉन के पास कितने बचे, जॉन के पास, सर जॉन के पास जो बचे कंचे हैं वो हो गए x माइनस पांच। ये समझ में आया x माइनस पांच कैसे हो गए, क्योंकि प्रारंभ में हमने x माना है और जीवंती के पास हमने y माना है, तो जॉन ने भी पांच खोए हैं तो x माइनस पांच, x से पांच कम होंगे ना, मान लो पच्चीस थे तो पांच कम हुए तो बीस बचे ना, तो x से हमने पांच कम कर दिए। ऐसे जीवंती के पास से भी कम होंगे क्योंकि दोनों ने खोए हैं, तो जीवंती के पास भी कितने बचे, y माइनस पांच। ठीक, यहां तक बात क्लियर कि जॉन ने भी पांच कंचे खो दिए, जीवंती ने भी खो दिए, दोनों के पास एक्स वाई थे, दोनों ने पांच पांच कंचे खो दिए, तो दोनों से पांच पांच हमने कम कर दिए, ले लिए मतलब एक प्रकार से। ठीक, अब उनके पास कंचों का संख्या का गुणनफल एक सौ चौबीस है। अब अब मतलब कि जब खो दिए उसके बाद तो क्या है, अब अगर हम देखें, अब की बात करें, अब अब क्या है कि x माइनस पांच और y माइनस पांच, मतलब कि जॉन और जीवंती के पास जो कंचे बचे उनकी संख्या, उनकी संख्या x माइनस पांच और y माइनस पांच है, उनका गुणनफल 124 के बराबर है। यही क्वेश्चन में दिया गया है। इससे हम समीकरण का निर्माण करेंगे। लेकिन यहाँ पर x y दो है, एक से आप क्या करो, यहाँ से पहले समीकरण से चाहे x का मान निकाल कर यहाँ रख दो, चाहे y का मान निकाल के यहाँ रख दो, इससे एक द्विघात समीकरण हमें एक चर में मिल जाएगी। तो यहाँ से हम क्या करते हैं, समीकरण एक से हम क्या करें, इसको ना समीकरण एक देख के एक काम करते हैं, यहाँ पर हम यहाँ से किसी की वैल्यू निकाल लेते हैं, मान लो y बराबर निकाल लें, y बराबर यहाँ से निकालते हैं, x को इधर भेज देते हैं, तो कितना हो जाएगा 45 माइनस एक्स, इसको हमने दे दिया समीकरण एक। ठीक, अब यहां पर लिखते हैं समीकरण एक से, समीकरण एक से, समीकरण से एक से हम क्या करते हैं, y की वैल्यू यहाँ उठाकर रख देंगे, तो x में एक हमें द्विघात समीकरण मिल जाएगा। अब यहाँ पे रख देते हैं x माइनस पांच, यहाँ पर y की जगह क्या रख देंगे, 45 माइनस एक्स रख दो, 45 माइनस एक्स और माइनस का पांच इक्वल टू एक सौ चौबीस, तो ये क्या हो जाएगा, x माइनस पांच, पैंतालीस से पांच चले जाएंगे तो चालीस माइनस एक्स इक्वल टू एक सौ चौबीस। ये कुछ इस रूप की हमें समीकरण मिल जाएगी। अब इसको हमें हल करना है, इसको थोड़ा सा द्विघात समीकरण बनाने के लिए हमें गुणा करना पड़ेगा, तो गुणा करते हैं, x का 40 में गुणा हुआ तो चालीस एक्स, एक्स का एक्स में हुआ तो माइनस का एक्स स्क्वायर, माइनस पाँच का चालीस में हुआ तो माइनस पाँच चालीस पाँच चौको बीस मतलब कि दो सौ माइनस का, माइनस पाँच का माइनस के एक्स में हुआ तो प्लस का फाइव एक्स और इक्वल टू एक सौ चौबीस। ठीक, अब यहां से कितना बचा, <coughs> ये हमारे पास चालीस एक्स है, ये पाँच एक्स है, चालीस एक्स और पाँच एक्स मिलके कितना हो गया पैंतालीस एक्स माइनस का एक्स स्क्वायर, ये माइनस का दो सौ है, एक सौ चौबीस है, एक सौ चौबीस को हम इधर ले आते हैं, माइनस का एक सौ चौबीस इक्वल टू जीरो। ठीक, तो पैंतालीस एक्स स्क्वायर एक्स माइनस का एक्स स्क्वायर माइनस दो सौ माइनस का एक सौ चौबीस जुड़ जाएगा तो माइनस का तीन सौ चौबीस हो जाएगा, तो माइनस तीन सौ चौबीस इक्वल टू जीरो। इसका गुणांक प्लस का करना है, इसको ऐसा करो, इसको भी उस साइड लिख लो, उसको भी इस साइड लिख लो, इसको भी इस साइड ले जाते हैं। एक्स स्क्वायर को भी हम जीरो के उस साइड ले जाते हैं तो यहाँ पे हो जाएगा प्लस का एक्स स्क्वायर, पैंतालीस एक्स को भी जीरो के उस साइड ले जाते हैं तो माइनस का हो जाएगा पैंतालीस एक्स, और माइनस तीन सौ चौबीस को भी हम उस साइड ले जाते हैं तो माइनस का है तो उस साइड जाके प्लस का तीन सौ चौबीस हो जाएगा और इक्वल टू जीरो हो जाएगा। ठीक, आप ये इक्वल टू जीरो इधर भी लिख सकते हो, उसकी कोई दिक्कत नहीं, चाहे आप ये लिख लो, ऐसा किसी को लगे कि सर हम उस साइड ले गए तो इक्वल टू जीरो इधर बचा, किसी को अगर ये लगता है कि सर हम इसको सब उस साइड ले गए थे तो हम इक्वल टू जीरो सर इधर बचा, तो भी कोई दिक्कत नहीं, ये भी आंसर सही है। आप चाहो तो इस साइड लिख लो, बाकी इस व्यापक रूप में हम इधर लिखते हैं तो इसलिए हमने क्या किया इक्वल टू जीरो लिख लिया। वो बात का मतलब एक ही है, चाहे इक्वल टू जीरो आप इधर लगा लो चाहे इधर लगा लो, बात का मतलब वो सेम है। तो ये हमें क्या मिल गया, ये हमें द्विघात समीकरण मिल गया, मिल गया, व्यक्त कर लिया हमने। कोई समस्या लगी? अच्छा क्वेश्चन था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, ऐसे क्वेश्चन बनते हैं जब आपका एग्जाम होगा, आप देखेंगे कि यही क्वेश्चन इसी प्रकार के मिलेंगे जब आप हाफ ईयरली एग्जाम दे रहे होंगे तो भी आपको दिखेगा। क्या कह रहा था, एक बार मैं फिर से इस क्वेश्चन को रिपीट कर देता हूं। जॉन और जीवंती दोनों के पास कुल 45 कंचे थे, पांच पांच कंचे खो देते, अब उनके पास कितने कंचे हैं वो हमें बताने हैं। उनके पास कंचों की संख्या का गुणनफल भी हमें दिया गया और कंचों क्या कितने होंगे उसका हमें सिंपल अभी समीकरण रूप देना है, अभी हल नहीं करना है इसे बस। तो हमने क्या किया, मान लिया कि जॉन और जीवंती के पास एक्स और वाई थे, वो आप कुछ भी मान सकते हो, पी और क्यू मान सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं। ठीक, दोनों का योग 45 दिया गया था। यहां से हमने एक काम किया, हमने एक्स की एक वैल्यू निकाल लो चाहे वाई की निकाल लो। आप ये भी कर सकते थे, कोई अगर सोचे कि एक्स बराबर हम सर 45 माइनस वाई लिख सकते थे, लिख सकते थे। आप एक्स की वैल्यू अगर निकालते तो यहाँ पर एक्स की जगह रखते, हमने वाई की वैल्यू निकाली इसलिए हमने वाई की जगह रख दी, बस और कुछ नहीं करना है। ठीक, तो ये हम कर सकते हैं, यहां से किसी की एक की निकाल लो, क्योंकि हमें आगे देखा जरूरत पड़ी, हमने पहले नहीं निकाली थी, जब हम यहां पहुंचे तो हमने देखा कि हमें जरूरत पड़ेगी इसलिए यहां पर निकाल दी। फिर हमने मान लिया कि पांच पांच खो गए तो एक्स से पांच कम हो गए, वाई से भी पांच कम हो गए, दोनों का गुणनफल 124 हो गया।
x माइनस पांच वाई माइनस पांच, वाई की जगह हमने यहां से वैल्यू उठा के रख दी पैंतालीस माइनस। अगर हम यहां से x की रखते तो y में हमें द्विघात समीकरण मिल जाती, y की रख दिए तो x में एक द्विघात समीकरण मिल गई, बस इतना ही अंतर आएगा, लेकिन आंसर दोनों सही होंगे, कोई दिक्कत नहीं। कोई जरूरी नहीं x में निकालो y में निकालो, p में निकाल दो, q में निकाल दो, जिसमें मन करे उसमें निकाल दो, द्विघात निकाल दो। इनका गुणनफल 124 है, हल कर लिया, क्वेश्चन कर लिया, आंसर आ गया। क्लियर है सभी को? तो बस दो ही टाइप के क्वेश्चन बनते हैं 4.1 से, इससे बाहर से क्वेश्चन नहीं बनेगा, इतने में ही आपका भला हो जाएगा, आपका काम हो जाएगा सारे क्वेश्चन का। ठीक है, तो कैसी लग रही है क्लास एक बार जरूर हम लोगों को बताते रहो कि कैसी लग रही है आपको क्लास, कोई दिक्कत तो नहीं, कोई बोर तो नहीं हो रहा, बताते रहना, कोई ऐसा तो नहीं लग रहा कि क्या ही है। चले आगे स्टार्ट करें। अब चलते हैं अगले पार्ट पर, इसी का आगे वाला पार्ट है जिसमें हमें बात करनी है इनके हल के बारे में। अभी तो निर्माण करना तो सीख लिया, पहचानना सीख लिया कि कैसे द्विघात समीकरण बनता है, क्या होता है और कैसे उनका निर्माण किया जाता है। अब अगर हल भी करना तो सीखना चाहिए, निर्माण ही क्या करना, उसको हल भी तो करना है। हल करना मतलब उसके मूल निकालना, तो उसके मूल निकालना हम सीखेंगे, उसको हल करना सीखेंगे। बेसिक से यहाँ पर दो विधियां हम सीखेंगे, द्विघात समीकरण का हल। तो द्विघात समीकरण हल करने का मतलब है उसके मूल निकालना। हम दो विधियां आपको सिखाएंगे। बेसिकली मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है आपकी वो गुणनखंड विधि है, जो आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग है, इसको हम सीखेंगे, इससे क्वेश्चंस करेंगे और क्वेश्चन इसी में उपयोग लेंगे। बाकी हम बेसिक नॉलेज आपको द्विघात सूत्र के बारे में भी दे देंगे, जिससे आपको आइडिया बना रहे कि होता क्या है द्विघात सूत्र। ठीक, दो विधियों के माध्यम, इसमें तो केवल एक सूत्र है, वो सूत्र ही बताना है, वो बता देंगे आपको। गुणनखंड विधि में हम सीख लेंगे कि कैसे गुणनखंड करते हैं। वैसे बहुत लोगों को आती भी होगी क्योंकि नाइन्थ में भी आपने बहुपद में गुणनखंड किए थे और भी आप गुणनखंड करते रहे हैं, तो आपको गुणनखंड का आइडिया है कि गुणनखंड कैसे होते हैं। वही फैक्टर करना सीखेंगे तो द्विघात समीकरण का गुणनखंड करेंगे, सीखते हैं। सीधे चलते हैं पहली विधि के पास चलते हैं कि गुणनखंड विधि में कैसे हमें गुणनखंड विधि को सॉल्व करना है क्वेश्चन, उसी की सबसे पहले चर्चा करते हैं। तो पहली विधि है हमारे पास गुणनखंड विधि। गुणनखंड विधि की बात करें, इसको एक एग्जाम्पल के माध्यम समझते हैं तो अच्छे से क्लियर होगा। फॉर एग्जाम्पल एक हमने क्वेश्चन लिया, क्या करना होता है वो बात समझते हैं। एक्स स्क्वायर प्लस का सिक्स एक्स प्लस का आठ इक्वल टू जीरो, ये हमने एक द्विघात समीकरण ले लिया, दिख रहा है सबको। चर के अधिकतम घात दो है, एक द्विघात समीकरण है, इसके हमें गुणनखंड करने हैं। करना क्या होता है ध्यान से सुनो एक बार, पांच मिनट बोर्ड की तरफ ध्यान से देखते हुए। हम क्या करते हैं गुणनखंड विधि में, जो ये बीच वाला टर्म है ना, ये सिक्स एक्स, इसको हमेशा हम ब्रेक करते हैं, तोड़ते हैं। इस सिक्स एक्स में इस बीच वाले टर्म को हम ब्रेक करते हैं, मतलब यहां पर सिक्स एक्स को हमें ब्रेक करना है। और कैसे ब्रेक करना है, हमें ऐसा ब्रेक करना है कि जोड़ने या घटाने पर सिक्स मिल जाए। क्या मिल जाए, चार आठ एकम आठ। हमें किसको ब्रेक करना है, हमें ब्रेक करना है सिक्स को, सिक्स एक्स को, और हमें मिलना क्या चाहिए, जो इसके साथ अगर हम इसका गुणा करें तो हमें गुणा करने पर क्या मिले आठ, और जोड़ने और घटाने पर क्या मिले छह। मतलब गुणा करने पर हमें क्या मिले, गुणा करने पर हमें सर मिले आठ, और जोड़ने या घटाने पर हमें मिले छह। सीधी सी बात। मैं फिर से रिपीट करता हूं, क्या बोला मैंने। हमें क्या करना होता है, हमें सर ये करना होता है, जब हम द्विघा द्विघात समीकरण गुणनखंड विधि से हल कर रहे होते हैं तो करते हम क्या है, करते हम ये है सर कि जो बीच वाला टर्म जो लिखा है ना, ये सिक्स एक्स, इसको हम तोड़ते हैं और ऐसा तोड़ते हैं कि जोड़ने और घटाने पर हमें छह मिले। कब जोड़ने और घटाने पर छह मिले? जब हम इसके आगे जो गुणांक लिखा है, यहाँ पर जैसे वन लिखा है तो वन का जब हम आठ से गुणा करें तो एक अट्ठे आठ बराबर हमें क्या मिल जाएगा, आठ ही मिलेगा। तो गुणा करने पर हमें आठ मिले और जोड़ने घटाने पर छह मिले। ऐसा कुछ हम ब्रेक करते हैं, ठीक। जोड़ने घटाने का मतलब क्या है, यहां पर हम चिन्ह देख लेते हैं कि यहां पर चिन्ह अगर प्लस है मतलब जोड़ने पर छह मिले, अगर यहां पर माइनस है तो घटाने पर छह मिले, ठीक। मतलब ऐसे ब्रोक करो कि घटाने पर छह मिले, ऐसा ब्रेक करो कि जोड़ने पर मिले, ठीक। ये तो बेसिक सी बात होगी। बहुत लोगों को लग रहा होगा सर ये तो एकदम सिंपल हमें दिख रहा है कि सर चार दूना आठ होता है और चार और दो जब सर जोड़ते हैं तो छह होता है। हाँ होता है, पता है, लेकिन बेसिक समझना इंपॉर्टेंट है कि कैसे पीछे कॉन्सेप्ट क्या चल रहा है। तो यहाँ पे हम अगर तोड़ना चाहें एक अट्ठे आठ मतलब गुणा करने पर आठ और जोड़ने पर छह, तो आठ हमें कब कब मिलता है, एक तो हमें आठ गुणे वन पर मिलता है, एक चार दूना आठ मिलता है, ये दो चार लिख लो, एक आठ लिख लो, बात दोनों का मतलब एक ही है। लेकिन आठ एक के कॉम्बिनेशन से कभी छह नहीं बनेगा, लेकिन चार और दो के कॉम्बिनेशन से छह बन जाएगा, चार दो छह होता है। तो इसको क्या करते हैं, इसको चार और दो में तोड़ लेते हैं छह एक्स को। तो यहां से करते हैं एक्स स्क्वायर, छह एक्स को हमने तोड़ लिया plus four x two x plus आठ इक्वल टू जीरो। एक्स यहां से कॉमन लिया तो एक्स प्लस फोर प्लस का two x plus four equal to zero. जब आप कर रहे हो तो आप एक बार ये जरूर देख लें कि ये दोनों सेम आ रहे हैं कि नहीं। जब आप तोड़ लोगे उसके बाद जब आप कॉमन निकालोगे सेम चीज तो आपको ये दोनों सेम बनने हैंगे ही। ये जब सेम बनेंगे, ये दोनों कॉमन निकलेंगे ही, तो मान लो आपका क्वेश्चन सही चल रहा है। तो बस x प्लस फोर दोनों से कॉमन आ गया, यहां से बच गया sir x plus two equal to zero, ठीक। इसको हमने तोड़ लिया, x यहां से कॉमन लिया, x प्लस फोर बना, यहां से x common, x plus four, दोनों से x plus four common, x plus two बच गया। अब हम मान जब निकालते हैं तो क्या करते हैं, एक बार x plus four equal to zero कर देते हैं, एक बार हम x plus two equal to zero कर देते हैं, क्योंकि दोनों गुणा में है तो एक बार इसको इक्वल टू जीरो, एक बार इसको इक्वल टू जीरो, तो x के दो मान आ जाएंगे, x बराबर माइनस चार और x बराबर माइनस दो। ये समीकरण के हल हो जाएंगे गुणनखंड विधि द्वारा। इस द्विघात समीकरण के हल निकल आए या मूल निकल आए जो है माइनस चार और माइनस दो, ठीक। तो माइनस चार और माइनस दो क्या है, इस समीकरण के हल या मूल है, और वो हमने गुणनखंड विधि द्वारा हमने देख लिया। तो गुणनखंड विधि हमें ऐसे ही करनी है, हमें बीच वाले टर्म को तोड़ना है और देखना है कि इधर इधर वालों का हम गुणा करेंगे, गुणा करने पर वो चीज मिलना चाहिए। अगर यहाँ पे कुछ लिखा होता है एक्स स्क्वायर के आगे तो उसका भी गुणा हो जाता है इसमें, ठीक। और गुणा करने पर वो चीज मिले, जोड़ने यहाँ पे प्लस लगा था इसलिए जोड़ने पर छह एक्स, यहाँ माइनस लगा होगा तो माइनस करने पर छह एक्स मिलना चाहिए। बस बेसिक सी बात यही है। कुछ क्वेश्चंस करते हैं, इससे और थोड़ा आइडिया लग जाएगा। ऐसे ही हमें गुणनखंड विधि करनी है, डायरेक्ट क्वेश्चन ही से समझते हैं, कोई दिक्कत नहीं, उसका कोई प्रूव और ये कुछ नहीं है। चलते हैं अगला क्वेश्चन करते हैं, जो हमें एक्सरसाइज में क्वेश्चन दिए गए उनकी बात करते हैं। गुणनखंड विधि द्वारा समीकरण two x square minus five x plus three equal to zero के मूल ज्ञात कीजिए, ठीक। गुणनखंड ज्ञात करना है। लिखते हैं टू एक्स स्क्वायर माइनस का फाइव एक्स प्लस का थ्री इक्वल टू जीरो। हमें फाइव एक्स को तोड़ना है, प्लस लगाए, जोड़ने पर फाइव एक्स आना चाहिए। दो तिया छह, गुणा करने पर छह आए और जोड़ने पर फाइव आए, गुणा करने पर छह और जोड़ने पर फाइव, तो छह के हम गुणनखंड कर सकते हैं, दो तिया छह होता है और दो तीन पांच हो जाता है, सीधी सी बात है। वही हमें ऐसी ढूंढना है कि जिसका कॉम्बिनेशन हमारा दोनों को फॉलो करे कि जोड़ने पर पांच आ जाए और गुणा करने पर छह, तो दो तिया सर छह होता है और दो तीन पांच होता है। अगर छह एकम छह भी होता है, लेकिन छह और एक से घटाने पर तो पांच मिलेगा, लेकिन जोड़ने पर नहीं, क्योंकि यहाँ पर जोड़ने पर हमें पांच चाहिए, तो छह एक जोड़ेंगे तो वो सात हो जाएगा। तो आप ऐसे ही करते हैं sir, two x square minus का टू एक्स माइनस का थ्री एक्स, माइनस माइनस क्यों लिखा, क्योंकि माइनस का फाइव एक्स चाहिए था, तो माइनस का टू एक्स और माइनस का थ्री एक्स, और दो और तीन माइनस माइनस से गुणा होंगे तो दो तीन छह प्लस का छह बनेगा, और जोड़ेंगे तो माइनस का फाइव एक्स हो जाएगा, प्लस का थ्री इक्वल टू जीरो। यहाँ से टू एक्स कॉमन आ गया तो ये कितना बचा सर, एक्स माइनस वन। यहाँ से माइनस का थ्री कॉमन आ गया तो x minus one equal to zero, ये सेम है x minus one x minus one common आ गया। ये क्या बचा, two x minus three equal to zero. एक बार x minus one equal to zero कर देते हैं, यहाँ से एक मूल निकाल लेंगे। एक बार two x minus three equal to zero कर देते हैं, यहाँ से एक मूल निकाल लेंगे। तो x बराबर सर एक वन आ गया, टू एक्स बराबर ये हो गया थ्री, एक्स बराबर आ गया थ्री बाई टू। तो दो मूल हमें मिल गए, x बराबर वन और थ्री बाई टू। बहुत आसान आसान क्वेश्चन है, आराम से सॉल्व हो जाएंगे, बस एक दो बार क्वेश्चन की प्रैक्टिस करोगे सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। Two x square minus five x plus three equal to zero, minus five x को minus two x minus three x में तोड़ लिया, जो कॉमन निकला कॉमन निकाला, बाकी इक्वल टू जीरो करके अपने समीकरण के मूल निकाल लिए आराम से। क्लियर? और करें, एक और करते हैं, पांचवा क्वेश्चन। हमने सारे टाइप के लिए एक बार देखो यहाँ पे पूरे दोनों प्लस थे, एक बार यहाँ माइनस यहाँ प्लस, अब एक बार यहाँ माइनस यहाँ प्लस, ठीक, ऐसा क्वेश्चन करते हैं। Two x square plus x minus six equal to zero, इस बार हमें क्योंकि घटाने पर चाहिए होगा, ठीक है, ये भी कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। Two x square plus x minus का छह इक्वल टू जीरो, गुणा करो, छह दूना बारह, मतलब गुणा करने पर तो हमें मिलना चाहिए सर बारह, और घटाने पर एक, क्योंकि एक्स मिलना चाहिए, घटाने पर सिंपल मतलब इसका एक्स का गुणांक वन है, मतलब घटाने पर एक मिलना चाहिए, ठीक, क्योंकि माइनस लगा है। अगर घटाने पर एक मिलना चाहिए तो बारह कैसे मिलेगा, छह दूना बारह, छह दो से घटाएंगे तो चार ही मिलेगा, चार तिया बारह, चार से अगर हम तीन घटाएंगे, चार तिया बारह होता है, चार से तीन घटाएंगे तो एक मिल जाएगा। तो बस चार और तीन में तोड़ लेते हैं, क्या दिक्कत है, तोड़ो चार और तीन में, तो कितना हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर प्लस का फोर एक्स माइनस का थ्री एक्स, माइनस का थ्री एक्स क्यों, क्योंकि फोर एक्स से थ्री एक्स कम करेंगे तो प्लस का एक्स मिल जाएगा, माइनस का सिक्स इक्वल टू जीरो। अब टू एक्स कॉमन ले लिया तो ये कितना बचेगा एक्स, यहाँ कितना बचेगा टू, ठीक, दो दूना चार, क्योंकि एक्स तो कॉमन आ गया, दो दूना चार हो गया, माइनस का थ्री कॉमन ले लो तो एक्स माइनस भी कॉमन है तो प्लस का टू इक्वल टू जीरो, यहां पर बचा है एक्स प्लस टू, ये बचा two x minus three equal to zero. एक बार x plus two equal to zero, एक बार two x minus three equal to zero. तो यहाँ से आ गया x बराबर माइनस टू, यहाँ से आ गया टू एक्स बराबर थ्री, एक्स बराबर थ्री बाई टू, ये दो मान आ गए। क्लियर? फिर से दो मूल निकाल लिए हमने आराम से। बहुत आसान है, बेहद आसान है, बस आराम से हमें बीच वाले पार्ट को ब्रेक करना है, जो कॉमन निकलना है वो कॉमन निकालना है और आराम से उसको x की वैल्यू इक्वल टू जीरो करके निकाल लेनी है x की वैल्यू। हो गया बढ़िया पांचवा क्वेश्चन भी। अब एक क्वेश्चन और रहता है बच्चों के मन में, रूट वाला क्वेश्चन सर करा दीजिए। रूट वाले क्वेश्चन में बहुत डाउट रहता है कि सर रूट वाले का गुणनखंड नहीं होना, तो मैं इसी इंपॉर्टेंस की वजह से लाया हूँ। अच्छा क्वेश्चन है आपकी एक्सरसाइज का और इंपॉर्टेंट भी है, पूछा भी गया काफी बार, तो कर लेते हैं। क्या है रूट का मतलब वो समझ लेते हैं पहले। अच्छा एक दो चीजें समझ लो, अच्छा पहले समझ लेते हैं। अच्छा जैसे ये दो लिखा है और एक रूट टू लिखा है, पहले छोटी सी बातें समझ लेते हैं कुछ। दो का मतलब क्या होता है? दो की घात वन होता है, सीधी सी बात ये, कोई दिक्कत तो नहीं, कोई समस्या तो नहीं। दो लिखा है मतलब दो की घात वन दो होता है। अगर रूट टू लिखा होता है तो रूट का मतलब क्या होता है? इसकी घात एक बटे दो। रूट का बात सबको पता है ना कि रूट जब लगा होता है उसका मतलब ही यही होता है। जैसे ये रूट थ्री लिखा है तो रूट थ्री का मतलब क्या है? तीन की घात एक बटे दो। रूट एक बटे दो घात को दर्शाता है। जैसे किसी किसी के ऊपर क्या लिखा होता है, यहाँ थ्री लिखा, यहाँ पर कहो थ्री लिख दे छोटा सा, तो उस बात का मतलब क्या होता है? थ्री की घात एक बटे तीन। यहाँ अगर चार लिख देगा तो तीन की घात एक बटे चार। जैसे यहाँ चार लिख दे और यहाँ पर रूट थ्री लिख दे, तो चार अगर इस पे छोटा सा लिखा है तो का मतलब क्या होता है कि तीन की घात एक बटे चार है। ये घात और करनी में आपने पढ़ रखा होगा वैसे। तो रूट का मतलब एक बटे दो घात होता है, ये सबको पता है ना, ये छोटी सी बात है, मैंने बता दिया आपको। अब क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन वैसे सॉल्व हो जाएगा। Root two x square plus का सेवन एक्स प्लस का five root two, five root two equal to zero. फिर से वही काम करना है कि हमें सात एक्स को तोड़ना है और इन दोनों का गुणा करना पड़ेगा। तो रूट टू का गुणा किसमें हो जाएगा सर? रूट टू गुणे फाइव रूट टू होगा। तो रूट टू गुणे फाइव रूट टू क्या होगा? किसी को आइडिया क्या होगा सर? रूट टू का रूट टू से गुणा टू, पांच से गुणा मतलब कि पांच दूना दस हो जाएगा। कैसे दस हुआ? अच्छा देखो, रूट टू का मतलब क्या होता है? दो की घात एक बटे दो गुणे पांच, इस पे क्या है, ये गुणा लगा बीच में। रूट टू का मतलब क्या होता है? दो की घात एक बटे दो, दो की घात एक बटे दो, दो की घात एक बटे दो। गुणा में जब आधार समान है तो घातें ये जुड़ जाती है, एक बटे दो प्लस का एक बटे दो, और गुणा में पांच लिखा, ये पांच लिखा रहने देते हैं। एक बटे दो प्लस एक बटे दो क्या हो जाएगा सर? एक बटे दो हर समान है तो एक और एक दो बटे दो हो जाएगा। ठीक, ऊपर एलसीएम लिया एक बटे दो प्लस एक बटे दो, तो एक और एक हो गया दो, दो हर समान है तो हर का दो बटे पांच, दो से दो ये कट जाएगा, वन हो जाएगा, दो की घात वन गुणे पांच, तो ये कितना आ जाएगा? दो पंचे दस। इस वजह से दस होता है, ये बात सबको पता है। मैंने पीछे का बता दिया, अगर किसी को डाउट हो कि इसका कैसे ये दस हो रहा है, तो वैसे रूट टू का रूट टू से गुणा होकर हम लिखते हैं टू, तो रूट टू गुणे रूट टू टू और गुणे पांच तो दूना दस।
और रूट टू का वैसे मतलब होता है एक बटे दो, ऐसे ही रूट टू का मतलब एक बटे दो, तो आधार समान थे इसलिए हमने घातें जोड़ दी एक बटे दो एक बटे दो, तो दो की घात एक हो गया और दो पंचे दस निकल कर आ गया यहाँ। तो ये दस के बराबर होता है, ये बात आपको पता होना चाहिए। तो ये हमारे पास कितना हो गया, ये सर दस के बराबर आ गया, ठीक, दस के। और हमें चाहिए क्या, हमें तोड़ने पर सेवन चाहिए, गुणा करने पर दस, तोड़ने पर सेवन, आपको पता ही है यार, सीधे पांच दूना दस, पांच और दो सात हो जाएगा, गुणा कर देंगे तो दस आ जाएगा, तो तोड़ लो ना इसको, तो root two x square plus का पांच एक्स प्लस का टू एक्स, सात एक्स को हमने तोड़ दिया पांच एक्स टू एक्स में, क्योंकि इनका गुणा करने पर दस था तो पांच दूना दस भी हो जाएगा, प्लस का five root two equal to zero. अब यहां से क्या कॉमन आ रहा है, केवल एक्स कॉमन आ रहा है, रूट टू भी नहीं आ रहा है, तो रूट टू एक्स बच जाएगा प्लस का पांच। यहां से क्या कॉमन आ रहा है, एक्स तो आ नहीं रहा, रूट टू कॉमन आ जाएगा। देखो यहाँ पे दो है, यहाँ पर रूट टू है, अगर एक तरफ दो है, इधर मान लो रूट टू है, तो यहाँ से अगर हम रूट टू कॉमन ले सकते हैं ना, क्योंकि हमें पता है कि ये टू को हम क्या लिख सकते हैं सर, इस टू को हम क्या कर सकते हैं, इस टू को हम रूट टू गुणे रूट टू लिख सकते हैं, प्लस रूट टू, ये वाला रूट टू, ठीक। अभी हमने देखा कि रूट टू का रूट टू से गुणा होकर दो होता है, इसलिए पांच दूना दस हुआ, तो रूट टू को हम रूट टू गुणे रूट टू लिख सकते हैं। अब इससे हम रूट टू कॉमन भी ले सकते हैं कि एक रूट टू यहाँ बच जाएगा, प्लस का यहाँ पे वन बचेगा क्योंकि रूट टू कॉमन आ गया, तो रूट टू प्लस वन, ये एक रूट टू हमने कॉमन ले ली। सेम यही हम यहाँ पर करते हैं, रूट टू हम कॉमन लेते हैं, टू से क्या बचेगा, ये सर रूट टू बचेगा, क्योंकि रूट टू और रूट टू मिलकर टू हो जाएगा। एक्स, ये रूट टू बाहर आ गया, बचा क्या केवल पांच इक्वल टू जीरो। देखो जो चीज यहां पर लिखी वही चीज यहां पर लिखी, मतलब सही चल रहा है, हम लोग एकदम सही चल रहे हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं। अब आगे यहां से कॉमन ले लो, root two x plus five x plus root two equal to zero, ये हो गया। अब एक बार root two x plus five equal to zero, एक बार हम क्या करेंगे x plus root two equal to zero, तो यहां से हो गया sir root two x, five को उधर ले गए तो माइनस फाइव हो गया, x बराबर क्या आ गया माइनस का फाइव बाई रूट टू, गुणा में था भाग में आ गया, एक यहां से निकाल लेते हैं, x बराबर सीधे माइनस का रूट टू। तो दो मान हमारे पास x के आ गए, एक हमारे पास क्या आ गया, एक सर हमारे पास आ गया five upon root two minus का एक x बराबर माइनस का रूट टू। किसी को इस क्वेश्चन में डाउट, कोई समस्या, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके half yearly exam point of view से भी और board exam point of view से भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि रूट में बच्चे अक्सर फंस जाते हैं, फंस क्या जाते हैं, उन्हें बहुत डर लगता है कि रूट क्या है। अभी तो रूट आगे बहुत पढ़ना है यार, इलेवंथ में पढ़ना है, ट्वेल्थ में पढ़ना है, और ये बहुत आसान हो जाएगा, बहुत सिंपल लगेगा, तो डरना नहीं है। और रूट आप ऐसा नहीं कि अभी पहले देखे नहीं है, पढ़े खूब, तो वैसे ही करना है, जैसे अभी नॉर्मल कर रहे थे वैसे ही करना है। बस हमें रूट टू के बारे में जानकारी रखनी है कि रूट टू का मतलब क्या है, रूट टू का रूट टू से मल्टीप्लाई हो रहा था, टू क्यों हो रहा है, क्योंकि उसमें घातें एक बट्टे दो हो जाती है, वो जुड़कर दो की घात वन बनाती है, वो दो होता है, इस वजह से ऐसे हल करते हैं। तो ये क्वेश्चन एक बार फिर से आप लोग लगाओगे बिना देखे अपनी कॉपी पर, एक बार देख कर, एक बार बिना देखकर आपने कॉपी पे लगाओगे, आपको पूरा कॉन्फिडेंस आ जाएगा और फिर आप गलत नहीं करोगे। अगर यहाँ पर कुछ बदलता भी है तो भी गलत नहीं करोगे, क्योंकि इसी पैटर्न के हिसाब से आपको चलना है। ठीक है, चले आगे। तो बढ़िया क्वेश्चन था, आगे स्टार्ट करते हैं अपना अगला टॉपिक, द्विघात सूत्र के बारे में जान लेते हैं, जिसे श्रीधराचार्य सूत्र भी बोलते हैं। ठीक, द्विघाती सूत्र के बारे में जान लेते हैं। डायरेक्टली एक सूत्र है, समझ लेते हैं कि होता क्या है, कि द्विघात सूत्र है क्या। द्विघात सूत्र के बारे में अगर एक बात करें, हमें द्विघात समीकरण का मानक रूप पढ़ लिया था, ए एक्स स्क्वायर प्लस का बी एक्स प्लस का सी इक्वल टू जीरो, ये हमने मानक सूत्र पढ़ लिया था, A x square plus B x plus C equal to zero. तो डायरेक्टली हम सूत्र लिखते हैं एक्स बराबर प्लस माइनस एक्स बराबर माइनस का b plus minus under root के अंदर b square minus four A c बटे टू ए। ये डायरेक्टली सूत्र होता है, इसे ही हम श्रीधराचार्य सूत्र या द्विघात सूत्र बोलते हैं। डायरेक्टली मान निकालने के लिए, अभी पहली बार जब देखता है आदमी, अभी तो आप देख चुके होंगे, वैसे पहली बार देखता है तो डरता है कि क्या ही है, लेकिन वो गुणनखंड विधि से भी सिंपल है। इसका एक क्वेश्चन करके देखते हैं तब अच्छे से समझ में आ जाएगा। एक काम करते हैं, एक क्वेश्चन करते हैं, पीछे से कोई क्वेश्चन उठा लो। मान लो पहला जो हमने लिया था x square plus six x plus eight, इसी को ले लेते हैं, x square plus six x plus eight equal to zero. इसी को हम क्या करते हैं, पहले गुणनखंड विधि से हल किया था, अब द्विघात सूत्र के द्वारा हल करते हैं। ये डायरेक्टली सूत्र होता है, बस यही सूत्र होता है, कुछ नहीं, फार्मूला है, याद रखना है और कुछ नहीं करना है। इसका कोई प्रूफ नहीं पूछने वाला, सब कुछ डायरेक्टली है, सीधे फार्मूला याद रखना है, वैल्यू रखनी है, निकाल देना है। पहले तुलना कर लेनी है, द्विघात सूत्र से तुलना कर लो। अगर द्विघात सूत्र से तुलना करें तो a बराबर यहाँ पर कितना है, वन है, ए एक्स स्क्वायर होता है, a की वैल्यू वन है, b की वैल्यू छह है, b की वैल्यू छह है और c की वैल्यू आठ है, तो c की वैल्यू आठ है। रखो तो x बराबर क्या हो जाएगा, ठीक, जो भी चर है यहाँ पे x क्यों, क्योंकि यहाँ पर x चर था, अगर ये y के रूप में है तो y बराबर, ये z के रूप में है तो z बराबर, जो भी चर है उसके बराबर, उसी के मान निकाल रहे हैं ना। माइनस का b तो माइनस का छह प्लस माइनस अंडर रूट के अंदर छह का स्क्वायर, मतलब छह का स्क्वायर डायरेक्टली लिखते हैं, छत्तीस हो जाएगा, छत्तीस माइनस का फोर, स्टेप बाई सी लिखते हैं यार, यहाँ हो जाएगा छह बी का स्क्वायर मतलब छह का स्क्वायर माइनस का फोर ए सी, तो फोर ए हमारे पास क्या है, ए हमारे पास है वन और सी हमारे पास क्या है आठ, तो सी हमारे पास है आठ, बटे में हमारे पास टू ए, ए हमारे पास क्या है वन मल्टीप्लाई वन, सबकी वैल्यू रख दी, कुछ नहीं किया। बी की वैल्यू छह थी रख दी, बी स्क्वायर रख दिया छह का स्क्वायर फोर ए सी, ये पूरे फार्मूले में सब वैल्यू रख दी हमने बस। अब x बराबर क्या हो जाएगा, माइनस का छह प्लस माइनस ऐसे रहने दो, अंडर रूट के अंदर देख लेते हैं क्या आ रहा है, छह का स्क्वायर हो गया छत्तीस, आठ सौ को हो गया बत्तीस और बटे में हो गया टू, ठीक। क्या बन गया सर, बन गया x बराबर माइनस का छः प्लस माइनस छत्तीस से चौ बत्तीस चले गए तो कितना बचा चार, सर ये बचा चार बटे दो, ठीक। सर चार को हम क्या लिख सकते हैं, चार को हम सर लिख सकते हैं सिर्फ बस दो, क्योंकि अंडर रूट चार की वैल्यू क्या होती है दो, तो इसलिए हमने लिख दिया दो। बस ऐसे ही आपको यहाँ तक हल कर लेना है। बस इसके बाद लास्ट सिस्टम में एक काम करना है कि एक बार ये प्लस लेकर, प्लस लेकर कैसे, मतलब x की दो वैल्यू आएंगी क्योंकि द्विघात समीकरण है, दो मान आएंगे, माइनस छः प्लस दो बटे दो कॉमा माइनस छः माइनस का दो बटे दो ले लो, बस और कुछ नहीं करना। जैसे अभी तक हल कर रहे थे, रूट हल कर लिया, ये प्लस माइनस लगा था तो एक बार प्लस के साथ माइनस सिक्स प्लस का टू ले लिया और माइनस सिक्स माइनस का टू ले लो, बस और कुछ नहीं करना है। अब x के यहाँ से दो मान तुम्हें पता चल गए कि माइनस छः और प्लस दो माइनस का चार, दो से भाग कर देंगे तो माइनस का दो आ जाएगा। सर माइनस छः और माइनस दो माइनस आठ, दो से भाग कर देंगे तो माइनस का चार आ जाएगा। तो x के दो मान आ गए सर, माइनस दो और माइनस चार। वही सेम मान है ना जो हमने पहले निकाले थे, कहाँ निकाले थे, ये माइनस दो और माइनस चार ही निकाले थे ना। तो कोई भी विधि लगाओ आंसर सेम आएगा। तो गुणनखंड विधि से भी माइनस दो माइनस चार आया हमने देखा, और जब हमने श्रीधराचार्य विधि लगाई तो भी माइनस दो और माइनस चार आया। कोई परेशानी की बात नहीं, आप डायरेक्टली सूत्र लगाओ, आराम से आंसर आ जाएगा, ठीक। वैसे इस सूत्र का क्वेश्चन हमें नहीं करना है जो एनसीईआरटी नए सिलेबस के हिसाब से, और यूपी बोर्ड में ने भी हटा दिया है, ठीक है। लेकिन कुछ बोर्ड से रखा भी है तो उसको भी जो बच्चे और भी दूसरे बोर्ड से हैं तो उनको अगर सिलेबस में है तो वो आप डायरेक्टली कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। तो हमने पता होना जरूरी था क्योंकि आगे हमें यूज भी करना है, इलेवंथ में भी यूज करना है, ट्वेल्थ में भी यूज करना है, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है और सिंपल भी है क्योंकि डायरेक्टली सॉल्व करना है और रूट सॉल्व करना इतना मुश्किल नहीं, आराम से सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। कर लेंगे तो डायरेक्ट हमें एबीसी के मान रख के सॉल्व करना है और वैसे ही सेम आंसर आएगा। ये बात हो गई अभी तक हमारे पास द्विघात समीकरण को हल करने के बारे में बात हो गई। अब इस पर कुछ क्वेश्चन बनते हैं, ये तो हमने डायरेक्ट क्वेश्चन देखे कि डायरेक्ट इनके गुणनखंड करो, इनके गुणनखंड करो। कुछ क्वेश्चन बनते हैं कि समीकरण का निर्माण भी करना पड़ता है, निर्माण करने के बाद फिर विधि कोई लगाकर उस विधि से हमें उसके मूल निकालने पड़ते हैं, हल निकालने पड़ते हैं और या संख्याएं वो हमें ज्ञात करनी पड़ती है, सारे काम करने पड़ते हैं। जो 4.1 में सीखा और 4.2 में सीखा उस पूरे का उपयोग करना पड़ेगा इसी 4.2 पे। क्या करना पड़ेगा कि दो संख्याएं में ज्ञात करनी है जिनका योग 27 है, गुणनफल 182, मतलब पहले निर्माण करो समीकरण का, फिर निर्माण के बाद जो आपने गुणनखंड विधि पढ़ी है उस विधि से आप क्या करो, इसके मूल निकालो, इसका हल निकालो। करते हैं, कोई आसान काम है तो आपने सब चीजें सीख ही ली, जैसा आप बोल रहा है वैसा करना है। कह रहा है ऐसी दो संख्याएं ज्ञात कीजिए जिनका योग 27 है, गुणनफल 182 है। ऐसा टाइप का एक क्वेश्चन किया था पूर्णांक जब हमने लिए थे, इसी टाइम में है क्वेश्चन। यहां पर दो संख्याएं अलग अलग संख्याएं हैं तो एक्स वाई हम मान लेंगे क्योंकि अलग अलग संख्या है, तो लिखते हैं माना, हल लिखते हैं इसका, हल हल क्या लिखते हैं, माना संख्याएं x तथा y है, कोई दिक्कत नहीं, हमने मान लिया, मानने पर तो दुनिया कायम है, कोई दिक्कत नहीं। जिनका योग 27 है तो x प्लस वाई जो है वो 27 के बराबर है, इसने कहा ऐसा, हमने कर दिया, समीकरण एक बन जाएगा यहां से, कोई दिक्कत नहीं। x प्लस वाई बराबर हमारे पास 27 है, इसको हमने समीकरण एक दे दिया। प्रश्नानुसार अगर बात करें, लिख देते हैं यहां पर, अच्छा लगेगा। प्रश्नानुसार x plus y equal to सत्ताईस, कह रहा गुणनफल इनका जो है, गुणनफल किनका, संख्याओं का, संख्याएं हमने मान रखी है, कितना है 182 है, ये सेकंड समीकरण है। अब समीकरण एक से चाहे x की वैल्यू उठाकर यहां पर रख दो, चाहे y की वैल्यू उठाकर यहां पर रख दो, एक द्विघात समीकरण बन जाएगा, उसे हल कर लेंगे। यहां पर x y इक्वल टू एक सौ बयासी हमें दिया ही गया है। इस समीकरण से किसी एक का मान निकाल लो और इसमें रख दो, चाहे x का निकाल लो चाहे y का, जो आपके दिल में इच्छा करे उसका निकाल लो और इसमें रख दो, आपका आंसर आ जाएगा। क्या करना है, हम क्या करते हैं, समीकरण एक से बात करते हैं। समीकरण एक से, समीकरण एक से क्या करते हैं, मान लो हमने लिख दिया x प्लस वाई बराबर सत्ताईस था, हमने लिख लिया y बराबर सत्ताईस माइनस एक्स। इस मान को हम समीकरण दो में रख रहे हैं, ठीक। इसे आगे समीकरण भी दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, या डायरेक्टली भी लिख सकते हो, इसको दे देते हैं। अच्छा समीकरण तीन, हमने क्या किया, समीकरण एक से एक समीकरण तीन बना ली और यहाँ पर रख दे रहे हैं। एक्स बराबर बराबर एक सौ बयासी है। समीकरण तीन की वैल्यू यहाँ से रखते हैं तो कितनी हो जाएगी y की वैल्यू, सत्ताईस माइनस एक्स रख देते हैं, सत्ताईस minus x equal to one eighty two. X का गुणा कर लो, सत्ताईस एक्स माइनस का x square equal to one eighty two, एक सौ बयासी हो गया, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। एक काम करते हैं, <coughs> उस साइड ले चलते हैं, एक्स स्क्वायर को उस साइड ले गए, सत्ताईस एक्स को उस साइड ले गए तो माइनस का सत्ताईस एक्स प्लस का है, और वो तो उधर है ही, तो प्लस का एक सौ बयासी इक्वल टू जीरो इधर लगा लो चाहे इधर लगा लो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक, परेशान नहीं होना। या भी बोल सकते हो कि माइनस कॉमन लेके उधर भेज दिया, कोई दिक्कत नहीं, जो चाहो वो दिमाग में डाल लेना। माइनस एक्स स्क्वायर उधर ले गए, सत्ताईस एक्स उधर ले गए, एक सौ बयासी उधर ले गए, तो सर इक्वल टू जीरो इधर कैसे आ गया, इधर होना चाहिए था, कोई दिक्कत नहीं, आप इक्वल टू जीरो इधर भी लिख सकते हो, इसको हम इधर लिख दें फिर इधर पलटा के लिख दें, उससे कोई मतलब नहीं, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। ये सबने द्विघात समीकरण एक बना लिया कि एक्स स्क्वायर माइनस सत्ताईस एक्स प्लस एक सौ बयासी इक्वल टू जीरो, एक द्विघात समीकरण बना लिया। अब इसके गुणनखंड करने हैं भाई, गुणनखंड इस बार बड़ा हो गया। अभी तक तो जो सर क्वेश्चन हो रहे थे उसमें आसानी से पता चल रहा था, कहीं छह दूना बारह हो रहा, कहीं चार तिया बारह हो रहा, कहीं चार दूना आठ हो रहा है। अब एक सौ बयासी को कैसे तोड़ें, क्योंकि यहाँ पर तो वन है, एक सौ बयासी को कैसे तोड़ें कि जोड़ने पर प्लस लगाए सत्ताईस आना चाहिए। तो एक गुणनखंड करने का एक आसान तरीका और आपको समझाते हैं कि जब भी आपको गुणनखंड करने तो आप जो गुणा किया तो क्या है, एक सौ बयासी आया, तो एक सौ बयासी के क्या करो आप पहले गुणनखंड कर लो एक सौ बयासी के, एलसीएम ले लो, सीधी सी बात करो। अच्छा लेते हैं, देखो दो नवा अठारह, दो एकम दो, सात से काटो, सात एकम सात, सात त्रिक इक्कीस, तेरह से काटो, तेरह एकम तेरह, मतलब एक सौ बयासी के गुणनखंड क्या हो गए, एक सौ बयासी के गुणनखंड हो गए दो गुणे सात गुणे तेरह, यही हो गए। ये हमने गुणनखंड कर लिए सिंपल एक सौ बयासी के। एक काम करो, आप इसके टुकड़े ले लो, मान लो मैंने सात और दो को ले लिया और तेरह को ले लिया, सात दूना कितना हो गया चौदह, और चौदह गुणा तेरह, तो चौदह गुणा जब तेरह करोगे तो एक सौ बयासी आता है, और चौदह और तेरह को जोड़ोगे तो सत्ताईस आता है। तो जब भी बड़ा गुणनखंड दिखे, जब भी यहाँ पर कोई बड़ी संख्या दिखे, इधर गुणा करने के बाद इधर कोई बड़ा अमाउंट बने, कोई बड़ी संख्या बने, तो आप उसके पहले फैक्टर कर लो। फैक्टर करोगे फिर इनको आपस में कहीं ना कहीं तोड़ो मोड़ोगे, मतलब कुछ दो ले लिए, कभी तीन एक ले लिया, तो आप देखोगे कि सात दूना चौदह और तेरह किया तो चौदह और तेरह गुणा करोगे तो एक सौ बयासी आएगा, और चौदह और तेरह को जोड़ लोगे तो सत्ताईस आ जाएगा। तो आपको ये मेथड अप्लाई करना है जब भी बड़ा अमाउंट दिखे। छोटी संख्याएं चल रही है, आपको पता है, दिमाग में सीधे क्लिक कर रहा है कि इसका गुणा करने पर ये होता है, तो आप डायरेक्टली कर दो। नहीं कर रहा है क्लिक तो आप एक बार गुणनखंड करके देख लो। अब इसके कर देते हैं गुणनखंड, क्या दिक्कत है, इधर ही कर देते हैं। क्या है, एक्स स्क्वायर माइनस का सत्ताईस एक्स प्लस का एक सौ बयासी इक्वल टू जीरो। हमने क्या किया, सत्ताईस एक्स को तोड़ लिया माइनस के चौदह एक्स और माइनस के तेरह एक्स में, तेरह एक्स इधर लिखो ना, माइनस के तेरह एक्स और माइनस के चौदह एक्स में, प्लस एक सौ बयासी इक्वल टू जीरो। ठीक, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ से कॉमन ले लेते हैं क्योंकि तेरह और चौदह हो जाता है सत्ताईस, तेरह गुणे चौदह करेंगे एक सौ बयासी आ जाएगा। एक्स कॉमन ले लिया तो एक्स माइनस तेरह हो गया, कोई दिक्कत नहीं। माइनस के चौदह कॉमन ले लो तो एक्स चौदह एकम चौदह और चौदह तिया चौदह अट्ठाईस, चौदह तिया बयालीस, हाँ तेरह आ जाएगा इक्वल टू जीरो। ठीक, तो यहाँ से एक्स माइनस तेरह आ गया और ये एक्स माइनस चौदह आ गया इक्वल टू जीरो। एक्स के मान निकाल लेते हैं, एक बार एक्स माइनस तेरह इक्वल टू जीरो कर देते हैं, एक बार एक्स माइनस चौदह इक्वल टू जीरो कर देते हैं। ठीक, दोनों के यहाँ से एक्स के मान निकल आएंगे। एक बार एक्स माइनस तेरह इक्वल टू जीरो कर दिया, एक बार एक्स माइनस चौदह इक्वल टू जीरो कर दिया, तो एक्स बराबर क्या आ गया, एक तो तेरह आ गया, एक एक्स बराबर कितना आ गया चौदह। एक्स के दो मान आ रहे हैं, कहीं कुछ दिक्कत तो नहीं हुई है। एक्स स्क्वायर माइनस सत्ताईस एक्स प्लस का एक सौ बयासी इक्वल टू जीरो, तेरह और चौदह हमारे पास हो गए सत्ताईस एक्स, माइनस का ही है सत्ताईस एक्स, कोई दिक्कत नहीं। एक्स कॉमन लिया, माइनस कॉमन लिया तो प्लस का हो जाएगा, ठीक है, कोई नहीं, एक्स के दो मान आ रहे होंगे। हाँ ठीक है, जब एक्स का मान तेरह है तो y का मान चौदह हो जाएगा, जब y x का मान चौदह है तो y का मान तेरह हो जाएगा। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, ऐसा हो सकता है, दोनों संख्या हो सकती है, दोनों पॉसिबल है। ठीक है, सही है। तो ये गुणनखंड याद रखना है, जब भी बड़ा गुणनखंड आएगा तो आपको काम करना है। अब यहाँ पर दो कॉम्बिनेशन बन जाएंगे, जब x बराबर तेरह है तो y का मान कितना होगा, यहाँ पर रख दो, y का मान निकालें, जब x बराबर तेरह रखोगे, तेरह उस साइड ले जाओगे तो y बराबर आपको चौदह मिल जाएगा। जब x बराबर चौदह है तो अब आप y का मान निकालोगे तो y का मान यहाँ से कितना निकल आएगा, यहाँ से y का मान तेरह निकल आएगा। तो जो दो संख्याएं होंगी वो या चौदह तेरह होंगी या तेरह चौदह होंगी। मतलब तेरह चौदह बोलो या चौदह तेरह बोलो, बात एक ही है, कोई मतलब नहीं है उनका, अलग अलग वो बदल के लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं, ठीक, क्योंकि तेरह चौदह का गुणा करो तो भी सत, एक सौ बयासी आता है और चौदह तेरह को जोड़ो तो भी एक सौ सिर्फ सत्ताईस आता है। यही हमें प्रश्न में ज्ञात करना था कि x और y हमने जो संख्याएं मानी थी वो इस कॉम्बिनेशन में होंगी, तो लिख देते हैं अतः संख्या है। आंसर कैसे लिखेंगे, अतः संख्या है तेरह तथा चौदह है, ठीक। आप ये भी लिख सकते हो चौदह तथा तेरह है, कोई दिक्कत की बात नहीं, दोनों लिख सकते हो, कोई दिक्कत की उसमें समस्या नहीं है। तो इस टाइप के क्वेश्चन में हमें करना क्या है कि हमें पहले समीकरण का निर्माण करना है पढ़कर, फिर उसको हल करना है गुणनखंड विधि द्वारा। आप गुणनखंड विधि से ही हल करना, वहां पर सीधराचार कोशिश करना ना लगाना, ठीक, क्योंकि आपको दिखेगा कि डायरेक्ट फार्मूला लगा देते, वैसे कटेगा नहीं नंबर, मिल जाएगा, लेकिन इस समय सीधराचार दिया नहीं गया, आगे मूलों की प्रकृति में तो यूज होता है तो इसलिए लगा सकते हैं, लेकिन आप कोशिश करो अगर फैक्टर हो जा रहे हैं तो आप गुणनखंड लगा के आराम से सॉल्व करके आओ और फैक्टर हो जाएंगे, ऐसी कोई दिक्कत नहीं, बस थोड़ा सा ट्रिक लगाओगे हो जाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन करें, एक और क्वेश्चन करते हैं, बढ़िया क्वेश्चन एक करते हैं, थोड़ा हार्ड लेवल का क्वेश्चन करते हैं, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, लेकिन हार्ड नहीं बोलेंगे इसे, क्वेश्चन तो सिंपल है, बस लिखा ज्यादा है यहाँ पर, क्वेश्चन बहुत आसान है। समीकरण का निर्माण करना थोड़ा अच्छा है, सीख लेंगे इससे कि समीकरण का निर्माण भी कैसे हो रहा है। यहां तक कोई दिक्कत तो नहीं, कोई समस्या तो नहीं भाई, ठीक है, मजा आ रहा है सभी को, अच्छा लग रहा है ना, सभी डाउट क्लियर हो रहे हैं, कोई ऐसा डाउट तो नहीं जो रह रहा है किसी का भी, कोई समस्या हो तो ठीक। चलिए ठीक है, इसे लगाते हैं, ठीक है। कह रहा है एक कुटीर उद्योग एक दिन में कुछ बर्तन निर्माण करता है। कुटीर उद्योग का ज्यादा नाम पे नहीं जाना कि सर कुटीर का मतलब क्या होता है, ये क्या होता है, उस पर नहीं जाना। कुटीर उद्योग है जहां पर कुछ निर्माण हो रहा है, कोई प्रोडक्शन, कोई फैक्ट्री मान लो सीधे, कोई फैक्ट्री है सीधे, ठीक, कोई फैक्ट्री मान लो है, कोई कुटीर उद्योग है, एक दिन में कुछ बर्तन का निर्माण करते हैं, वो कुछ बर्तन बना रहे हैं, एक दिन में कुछ बर्तन का निर्माण कर रहे हैं। एक विशेष दिन यह देखा गया कि प्रत्येक नग के निर्माण लागत रुपए में उस दिन के निर्माण किए गए बर्तनों की संख्या के दोगुने से तीन अधिक थी। उस दिन की कुल निर्माण लागत नब्बे रुपए थी, तो निर्मित बर्तनों की संख्या और प्रत्येक नग की लागत ज्ञात करनी। अच्छा, मतलब हमें यहां पर दो चीजें निकालनी, एक तो बर्तनों का जो निर्माण हो रहा है उन निर्मित बर्तनों का निर्माण की संख्या निकालनी किसी एक दिन पे, ठीक, और प्रत्येक नग की, मतलब एक नग की, वही बर्तन जो बन रहा है उस बर्तन की बनने की जो लागत है, नग की बनने की जो लागत है, कितना उस पर खर्चा आता है वो भी हमें बताना है, कितने खर्चे पर वो तैयार होता है वो भी हमें बताना है। स्टार्ट करते हैं, देखो कैसे करना है। कह रहा है एक कुटीर उद्योग में एक दिन कुछ बर्तन का निर्माण होता है। हम मान लेते हैं कि माना निर्मित बर्तन जो है वो एक्स है, निर्मित मतलब निर्माण किए गए बर्तन, माना हल लिखते हैं, हल लिखते हैं सीधा हम, माना, ठीक, माना उस दिन निर्माण किए गए बर्तन किए गए बर्तन एक्स थे, ठीक। उस दिन जब बर्तन निर्माण किए गए तो हमने मान लिया कि उस दिन जब बर्तन उन लोगों ने निर्माण किए तो एक्स बर्तन निर्माण किए थे, एक्स बर्तन निर्माण हुए थे, क्योंकि यक्स का ही संबंध हमें लागत से भी दिया हुआ है। देखो ध्यान से समझो, जो मैंने ये लिखा है दुगने से तीन अधिक है, क्योंकि उस दिन निर्माण किए गए बर्तनों की संख्या, तो उस दिन निर्माण किए गए बर्तन जो थे वो एक्स थे, मतलब बर्तनों की जो संख्या थी वो एक्स थी, उसी से संबंध दिया गया है उसकी लागत का। आगे पढ़ो, ध्यान से पढ़ेंगे कि प्रत्येक नग, मतलब एक नग की बात हो रही, तो एक नग जब निर्माण किया गया तो उसकी लागत क्या आई, उस दिन निर्माण किए गए बर्तनों की संख्या, यहां से समझना, उस दिन निर्माण किए गए बर्तनों की संख्या, तो उस दिन निर्माण किए गए बर्तनों की संख्या कितनी थी, एक्स, ठीक, यहां पर बर्तनों की संख्या एक्स थी। यक्स के दोगुने से तीन अधिक है, यक्स के दोगुने से तीन अधिक है, ये क्या है, निर्माण में लगी लागत, निर्माण की लागत, बर्तन के निर्माण की लागत बोल सकते हैं, बर्तन के लिख देते हैं, बर्तन के निर्माण की लागत। यही बात यहां पर वो समझाना चाह रहा है कि उस दिन जो बर्तन बने थे वो तो हमने मान लिया कि एक्स बर्तन बने थे, कुछ संख्या होगी वो दस पांच कितने भी बर्तन हो सकते हैं, तो दस मान लिया या कुछ भी मान लो, तो हमने एक्स बर्तन मान लिया कि एक्स बर्तन बने थे। फिर उसने बर्तन जो बने थे, बर्तन की संख्या के आधार पर उसने लागत से उसका संबंध दिया कि उस दिन जो बर्तन बने थे, बर्तनों की जो संख्या थी अपने एक्स मानी के दोगुने, एक्स के दोगुने से तीन अधिक ते तीन अधिक थी, मतलब लागत जो आई थी वो टू एक्स प्लस थ्री, ये मतलब लागत जो है वो रुपए में होगी कहीं ना कहीं, क्योंकि रुपए में ही लागत आएगी, कुछ खर्चा जो आया होगा वो बर्तन के निर्माण से संबंधित थी कि इतनी बर्तनों की संख्या उसका दोगुना और के तीन अधिक के बराबर थी। ये हमने निर्माण यहाँ पर कर लिया दो समीकरणों का। अब आगे उसने कहा कि यस उस दिन कुल निर्माण लागत नब्बे रुपए थी। अब बात समझो, मान लो एक दिन में आप दस बर्तन बनाते हो तो आपसे कोई दस दिन में पूछ देगा, तो दस दिन में क्या करोगे, गुणा कर दोगे, दस का दस में गुणा कर दोगे। एक दिन में दस बने तो दस दिन में कितने हो जाएंगे, दस दाम सौ हो जाएंगे सीधे। तो गुणा ही तो करना है। ये हमें क्या पता है, एक दिन में बर्तन की हमें ये पता है कि एक दिन में एक्स बर्तन बन रहे हैं, लागत उसकी हमारी इतनी है एक दिन की लागत। तो अगर एक्स बर्तन बनाने की हमें लागत निकालनी है तो एक्स का गुणा कर दें इसमें, तो हमें लागत मिल जाएगी, और वो गुणा में दिया गया है नब्बे के बराबर है। तो बस प्रश्नानुसार हम क्या करते हैं कि सर हम x का गुणा कर देते हैं, बर्तनों की संख्या का गुणा कर देते हैं। ये एक बर्तन का हमने गुणा कर दिया एक बर्तन की लागत में, और तो हमें क्या मिल जाएगा, वो नब्बे के बराबर थी। ये एक बर्तन क्या, ये उस दिन बने बर्तन है तो ये एक बर्तन तो होगा नहीं, तो काफी बर्तन बने होंगे। एक बर्तन की निर्मात लागत ये है, तो उस दिन जितने बर्तन बने उनकी लागत निकालनी है तो x का गुणा कर दिया, ठीक। एक दिन में मान लो बर्तन बनते हैं पांच और एक बर्तन की लागत है ये, तो पांच गुणे ये जब हम ये कर देंगे तो पांच दिन पांच बर्तनों की लागत आ जाएगी, सिंपल सी बात है। तो हमें वही x बर्तनों की लागत बतानी है, तो हमने क्या किया, x का गुणा कर दिया टू एक्स प्लस थ्री में, ये बराबर हो गया नब्बे, गुणा कर लो टू एक्स स्क्वायर, ये हो जाएगा प्लस का थ्री एक्स और इक्वल टू नब्बे, नब्बे को इस साइड ले आओ तो two x square plus three x minus नब्बे इक्वल टू जीरो। यहाँ से x का मान हम निकाल लेंगे और x हमारे पास उस दिन निर्माण किए गए बर्तनों की संख्या होगी। संख्या निकल आएगी तो लागत भी निकल आएगी x का मान रख के, तो निकाल लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। गुणनखंड करना है, क्या हो जाएगा, नब्बे दूना एक सौ अस्सी, अब एक सौ अस्सी हो रहा है, इधर लिखते हैं नए पेज पे, क्या समीकरण बना, टू एक्स स्क्वायर प्लस का थ्री एक्स माइनस का नब्बे इक्वल टू जीरो। नब्बे दूना एक सौ अस्सी, घटाने पर तीन आना चाहिए। फिर से वही एक काम कर लेते हैं, एक सौ अस्सी बनना है, एक सौ अस्सी के फैक्टर कर लो गुणनखंड, ये नब्बे पैंतालीस पंद्रह पाँच पाँच, तो क्या हो गया, दो गुणे दो गुणे तीन गुणे तीन गुणे पाँच, ये तो बनेगा, हाँ ये बनेगा। मान लो गुणा करते हैं, इधर इधर तीन ले लो, इधर ये दो ले लो, तो दो दूना चार तीन बारह तिरपट पंद्रह, कोई भी ले सकते हैं, ये दो ये तीन ले ले तो क्या होगा, दो दूना चार तीन त्रिका नौ, तो ज्यादा हो जाएगा, दो दूना चार तीन बारह तिरपट पंद्रह, यही हो गया। पंद्रह से बारह जाएंगे तीन आ जाएगा, और बारह गुणे पंद्रह करेंगे एक सौ अस्सी हो जाएगा, बारह पंचे साठ, बारह एकम बारह और बारह छः अठारह, तो एक सौ अस्सी हो जाएगा। और बारह का पंद्रह से घटाएंगे तो माइनस का तीन हमें मिलेगा, मतलब घटाने पे माइनस तीन मिल ही जाएगा। तो बारह और पंद्रह में तोड़ लेते हैं, तोड़ लो ना बारह पंद्रह में, बस हमेशा फैक्टर कर लो, कुछ ना कुछ मिल जाएगा। दो दो तीन दिन के कॉम्बिनेशन है। ये कॉम्बिनेशन कैसे ले रहे हो, ये अपने हिट एंड ट्रायल से ही लेना है कि मतलब कभी ये दो, कभी ये तीन, कभी दो, मिल जाएगा, कुछ ना कुछ आपको कॉम्बिनेशन मिल जाएगा। जब आप फंसोगे तब करना है ये, ठीक है। तो यहाँ पर हमें लग रहा था कि अभी ऐसे डायरेक्टली नहीं याद आ रहा था कि बारह पंद्रह से मिलेगा, तो मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। टू एक्स, अब यहाँ पर क्या करते हैं, ये हमारे पास हो गया बारह और पंद्रह, तो प्लस का पंद्रह एक्स माइनस का बारह एक्स माइनस का नब्बे इक्वल टू जीरो। यहाँ से एक्स कॉमन ले लिया तो ये बचा एक्स प्लस पंद्रह, यहाँ से क्या कॉमन आएगा, बारह ही कॉमन आ जाएगा पूरा, माइनस का बारह कॉमन ले लिया एक्स और प्लस बारह पंचे साठ, अच्छा यहाँ क्या कॉमन लिया भाई, टू होगा ना, यहाँ एक्स कॉमन लिया ना, अच्छा ये टू एक्स स्क्वायर तो लिखो भाई, क्या कर रहे हो, X कॉमन लिया ना तो ये बचेगा टू। हम्म कंफ्यूज कर दिया भाई, फिर से लिखते हैं। यहाँ से हमने क्या किया, x कॉमन ले लिया तो टू एक्स प्लस पंद्रह, यहाँ से ऐसा करो माइनस का छः कॉमन ले लो तो छः दूना बारह और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो बाद टू एक्स और छः कम छः और छः पंचे तीस, पंद्रह इक्वल टू जीरो। सही है, टू एक्स प्लस पंद्रह इधर भी, टू एक्स प्लस पंद्रह इधर भी, तो टू एक्स प्लस पंद्रह और एक्स माइनस छः इक्वल टू जीरो। ठीक है, हमने इसको पंद्रह और बारह में तोड़ लिया। अब यहाँ से क्या कॉमन लिया, यहाँ से x कॉमन लिया तो दो एक्स बचा, यहाँ से पंद्रह बचा, यहाँ से छह कॉमन लिया तो छह दूना बारह और पंद्रह छह का नब्बे। ठीक, अब यहाँ से दोनों को इक्वल टू जीरो कर लेते हैं, टू एक्स प्लस पंद्रह इक्वल टू जीरो, एक बार हो गया एक्स माइनस छह इक्वल टू जीरो, तो x बराबर यहाँ से तो आ गया माइनस पंद्रह बटे दो, ये आ गया x बराबर छह। ये तो भाई पॉसिबल नहीं है यार, x क्या थी, बर्तनों की संख्या, बर्तनों की संख्या ऋणात्मक में भी नहीं हो सकती और बटे में भी नहीं कि पंद्रह बटे दो बर्तन है, अरे आधे आधा कोई बर्तन है क्या, और माइनस की भी नहीं, निगेटिव भी नहीं हो सकती, तो ये वाला सही है, ये संभव है। ठीक, यहाँ पे लिख देंगे ये संभव नहीं है, सीधी बात है, संभव ही नहीं है, ऐसा हो ही नहीं सकता कि ऋणात्मक में बर्तन की संख्या आएगी। तो बर्तन की संख्या कितनी होगी, इसको अब हटा देते, इसको रफ में रखना कभी काम ऐसा ना करना कि भाई फेयर में करने लगो। तो बर्तन की संख्या, बर्तन की संख्या, तो बर्तन की संख्या में कितनी मिल गई, x। ठीक, और x बराबर क्या आ गया, छह। लागत, प्रत्येक नग की लागत भी बतानी है, तो लागत है टू एक्स प्लस थ्री रुपए, तो टू एक्स प्लस थ्री रुपए, तो x की जगह हम क्या करते हैं, छह रख देते हैं, दो गुणे छह प्लस तीन, तो छह दूना बारह और प्लस तीन, मतलब कि पंद्रह रुपए। तो पंद्रह रुपए क्या हो गई, पंद्रह रुपए तो लागत आ गई बर्तन की। और ये हमारे पास क्या हुआ, यहाँ पर अगर देखो तो x जो हमारे पास बर्तनों की संख्या है वो हमारे पास कितनी आ गई, वो हमारे पास यहाँ से छह निकल कर आ गई। तो ये हमारे पास था बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ठीक, एक बार मैं इस क्वेश्चन को फिर से रिपीट कर देता हूँ क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, काफी बार एग्जाम में पूछा गया है। ठीक, लॉन्ग में बन जाता है क्वेश्चन कभी कभी ये, ठीक, चार से पांच नंबर में आएगा क्वेश्चन, क्योंकि देखने में बहुत डरावना है, ये क्वेश्चन निर्माण करना है बहुत इंपॉर्टेंट है। तो एक बार फिर से रिपीट करता हूँ। क्वेश्चन में इसने कहा था कि किसी कुटीर उद्योग में एक दिन में कुछ बर्तनों का निर्माण किया जा रहा था। एक विशेष दिन यह देखा गया कि प्रत्येक नग का निर्माण में जो रुपए में लागत आई है वो उस दिन की निर्माण किए गए बर्तनों की संख्या के दोगुने से तीन अधिक थी। ये उसने देखा। तो पहले हमने मान लिया कि कुटीर उद्योग में जो कुछ दिन बर्तन बनाए गए थे, अब निर्माण किए गए बर्तनों की जो संख्या थी जो उस दिन बनाए जा रहे थे वो हमने एक्स मान ली, संख्या जो बनी कि एक दिन में वहां पर सौ बर्तन बन रहे हैं, पचास बर्तन बन रहे हैं, वो हमने एक्स मान ली।
क्योंकि उसी विशेष दिन की बात हो रही कि उसी दिन देखा गया था कि प्रत्येक नग में जो लागत आ रही थी वो उस दिन निर्माण किए गए जो बर्तन थे उनकी संख्या के दोगुने से तीन अधिक था। तो हमने बर्तनों के निर्माण की गई संख्या अगर एक्स मानी है तो निर्माण किए गए बर्तनों की संख्या के दोगुने, संख्या के दोगुना कर दिया तो एक्स का दोगुना, से तीन अधिक तो प्लस तीन कर दिया, से अधिक से तीन कम कर देता तो माइनस तीन कर देते, से पांच अधिक तो प्लस पांच कर देना। कोई जरूरी नहीं क्वेश्चन ऐसा ही आएगा, हो सकता है इसी में थोड़ा लैंग्वेज चेंज करेगा लेकिन कॉन्सेप्ट तो सेम लगेगा, निर्माण तो हमें ऐसा ही करना है, तो उसी अकॉर्डिंग हमने कर लिया टू एक्स प्लस थ्री। तो कह रहा है कि यदि उस दिन कुल निर्माण लागत नब्बे रुपए थी तो निर्मित बर्तनों की संख्या और प्रत्येक नग में लागत हमें ज्ञात करनी थी। तो नब्बे रुपए की लागत लग रही थी। अब एक्स बर्तन निर्माण, एक बर्तन, एक प्रत्येक नग की बात है ना, तो बर्तन के निर्माण की लागत है, ये एक बर्तन की लागत हमने लिखी है। अगर हमें एक्स बर्तन की निकालनी है तो एक्स से गुणा कर दो, दस बर्तन की निकालनी है दस से गुणा कर दो, तो हमने गुणा कर दिया, ये बराबर नब्बे दिया गया था, प्रश्नानुसार नब्बे हो गया, द्विघात समीकरण बन गया। और आराम से हमने द्विघात समीकरण को हल करके एक्स का मान निकाला और एक्स से उस निर्माण किए गए बर्तनों की संख्या थी, एक्स का मान रख के हमने क्या किया, लागत निकाल ली। लागत मतलब कि उस निर्माण किए गए कुछ खर्चा कितना आया, उसको बनाने में कितनी कॉस्ट लग रही है, वो हमने यहाँ पर निकाल लिया। ठीक है, तो बस इतना ही है हमारे पास द्विघात समीकरण में। यहीं पर हम अपना चैप्टर को विराम देंगे, लेकिन एक चीज रह गई है, मूल्यों की प्रकृति रह गई है, मुझे लगा कि चैप्टर खत्म हो गया, कोई नहीं, थोड़ी देर बचो, लास्ट टॉपिक रह गया है 4.3 एक्सरसाइज, मैं विराम दे दे रहा था। <laughs> 4.3 ये रह गई है भाई, इसमें ज्यादा नहीं है, दो तीन चीजें हैं बहुत इंपॉर्टेंट है और बेसिक सी चीजें हैं, एक ही बार में समझ में आ जाएगी। चलो कर लेते हैं इसको भी। क्या कह रहा है क्वेश्चन में, कह रहा है जो टॉपिक है हमारा वो मूलों की प्रकृति पर है। मूलों की प्रकृति क्या बताती है? मूलों की प्रकृति ये बताती है कि जो ये समीकरण के हमारे पास हल निकालना है, ये जो हमने हल निकालना है, ये छह निकाला, माइनस का पंद्रह बटे दो आया, पीछे हमने निकाले कुछ हल, ये हल निकाले कि एक्स की वैल्यू चौदह है, तेरह है, ये किस प्रकृति के हैं, मतलब वास्तविक संख्याएं तो हमने पढ़ रखी है। कभी हो सकता है ये वास्तविक भी आए और कभी कभी ये वास्तविक नहीं भी होती। वास्तविक कब नहीं होती उसकी बात कर लेते हैं। आपने कभी एक चीज लिखी नहीं देखी होगी अभी तक कि माइनस के अंदर मान लो ये लिखा है रूट टू, रूट के अंदर आपने अभी माइनस लिखा नहीं देखा होगा। ध्यान से समझ लेते हैं इस टॉपिक को, बेहद इंपॉर्टेंट है, आगे भी बहुत काम आएगा। अभी रूट के अंदर आपने माइनस लिखा नहीं देखा है, आपने सारी प्रकार की संख्याएं देखी है, कभी बटे में लिखी है दो बटे तीन है, कभी माइनस में दो बटे तीन है, ठीक, कभी जीरो दशमलव जीरो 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 फाइव है, कभी माइनस का जीरो दशमलव जीरो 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 फाइव है। आपने पाई की वैल्यू देख ली three point one four one five nine two six seven dash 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 कुछ अनंत, मतलब सारी प्रकार की संख्याएं वास्तविक संख्याएं में ही आती हैं, लेकिन अभी आपने इस रूप में नहीं देखा कि कोई संख्या रूट के अंदर निगेटिव में है। जब रूट के अंदर निगेटिव में संख्या होती है तो उसका मान ज्ञात ही नहीं किया जा सकता, ये काल्पनिक होता है, इमेजिनरी होता है, इसे हम वास्तविक संख्या नहीं कहते।
जब भी किसी समीकरण के मूल में अगर रूट के अंदर निगेटिव साइन आ जाता है, रूट के अंदर निगेटिव साइन आएगा तो हम बोलेंगे कि मूल वास्तविक नहीं है, वो वास्तविक संख्या नहीं होती, उसकी कोई वैल्यू ज्ञात ही नहीं की जा सकती, इसलिए उसके मूल जो होते हैं वो वास्तविक नहीं होते। यहाँ पर हम एक फार्मूले का उपयोग करेंगे, जो फार्मूला हमारे पास श्रीधराचार्य में हम लोगों ने पढ़ा था। श्रीधराचार्य का हमने फार्मूला क्या पढ़ा था, पहले हम व्यापक समीकरण लिखते हैं, मान लो A x square plus B x plus C, जो मानक रूप था, इक्वल टू जीरो। अगर हम द्विघात समीकरण का फार्मूला लिखते हैं तो लिखते हैं एक्स बराबर minus b plus minus under root के अंदर b square minus four A c बटे टू ए। ये फार्मूला हम लोग पढ़ चुके हैं द्विघात समीकरण का, ये फार्मूला हम लोग को पता है। अब ये जो इस रूट के अंदर जो ये बन रहा है, इस रूट के अंदर जो बन रहा है, ये b square minus four A c की जो वैल्यू बन रही है, अगर रूट के अंदर कैसे भी करके निगेटिव आ गया, जैसे ये रूट तो लगा ही है, अब b square minus four A c को अगर हमने हल किया किसी समीकरण के लिए और उसकी वैल्यू माइनस में आ गई, मान लो माइनस टू आ गई जो अभी हमने बात की, तो कंडीशन क्या होती है कि वो मूल जो होते हैं वो मूल वास्तविक नहीं होते हैं, उन्हें काल्पनिक मूल बोलते हैं। ये इलेवेंथ क्लास में आप पढ़ोगे, लेकिन अभी काल्पनिक की बात हमें नहीं करनी है क्योंकि वो इलेवेंथ की बात है। टेंथ में हमें इतना ही बोलना है, क्या बोलना है कि ये मूल जो है कोई वास्तविक मूल नहीं है, क्योंकि b square minus four A c की वैल्यू क्या हो गई है, ये b square minus four A c जो हमने निकाला है वो लेस देन जीरो आ गया है। B square minus four A c less than zero. Less than zero का मतलब क्या है कि जीरो से छोटी, और जीरो से छोटी कौन सी वैल्यू होती है, निगेटिव। कोई किसी के दिमाग में ये तो नहीं है कि जीरो दशमलव जीरो जीरो पांच है ये जीरो से छोटा है, ये भाई जीरो से बड़ा है, पांच लगा है लास्ट में, मतलब कि कुछ ना कुछ तो है ही ज्यादा, ये जीरो से क्या है, जीरो से बड़ा है। जीरो से छोटी वैल्यू कौन होगी, जीरो से जो छोटी वैल्यू होंगी वो हमारे पास कौन सी होगी, निगेटिव की वैल्यू होगी। चाहे हम निगेटिव का मान लो यहाँ पर माइनस पांच लिखा है, कोई दिक्कत नहीं, तो जीरो से छोटी कौन से मान होंगे, जो निगेटिव की वैल्यू होगी, सीधी बात है, ये तो कॉमन सेंस की बात है, तो ये बात तो हमें पता है। अब छोटी सी एक बात कर लेते हैं कि b square minus four A c है क्या, इसकी बात कर लेते हैं, यहीं से हमारे पास मूलों की प्रकृति निकल के आती है। अगर हम बात करें b square minus four A c को, तो इसे हम एक नाम देते हैं, इस नाम को बोलते हैं विविक्त कर, इसको हम बोलते हैं विविक्त कर, डिस्क्रिमिनेंट। इसको हम क्या बोलते हैं, विविक्त कर बोलते हैं, इंग्लिश में डिस्क्रिमिनेंट बोलते हैं, इसीलिए कहीं कहीं आप इसको डी से भी लिखा पाएंगे कि डी बराबर b square minus four A c. तो कंफ्यूज नहीं होना कि सर डी से लिखा था, कैपिटल डी लिखा होगा, इसे डिस्क्रिमिनेंट बोलते हैं इंग्लिश में, इसीलिए विविक्त कर जो होता है वो minus b square minus four A c के बराबर होता है। और मूलों की प्रकृति इसी पर निर्भर करती है। क्यों? क्योंकि रूट के अंदर यही लिखा है, रूट के अंदर वैल्यू अगर पॉजिटिव है तो तो वास्तविक मूल होंगे, रूट के अंदर वैल्यू निगेटिव है तो वास्तविक मूल नहीं होंगे। एक बीच की कंडीशन और लिखी है, दो वा, समान वास्तविक मूल। समान वास्तविक मूल कब होते हैं? जब सर एक तो कंडीशन ये हो गई कि b square minus four A c ग्रेटर देन जीरो आ जाए, जैसा कि अभी तक हमने एक क्वेश्चन पहले सॉल्व किया था। ये जब हमने ये सॉल्व किया था तो रूट के अंदर क्या आया था, प्लस का फोर आया था, रूट के अंदर प्लस का फोर आया था। और मूल भी हमने देखे थे, ये वास्तविक मूल है। वास्तविक क्यों है, माइनस दो माइनस चार क्या एक वास्तविक संख्या है। तो मूल कैसे आए थे सर, मूल जो आए थे ये वास्तविक मूल आए थे, वास्तविक थे, रियल वैल्यूज नंबर आए थे, वास्तविक मूल मिले थे, ठीक। लेकिन जब ऐसा होगा कि b square minus four a c less than zero हो जाए, मतलब कि रूट के अंदर कुछ निगेटिव बन जाए, जीरो से छोटा b square minus four a c आएगा तो यहां पर निगेटिव वैल्यू आएगी, तो वास्तविक मूल नहीं होंगे। जो थर्ड कंडीशन हमारी लिखी है कि वास्तविक मूल नहीं होंगे, वास्तविक मूल नहीं होंगे, जो थर्ड कंडीशन में लिखा है, ठीक। बीच वाली जो कंडीशन लिखी बेहद इंपॉर्टेंट है, मैक्सिमम चांस रहता है कि क्वेश्चन इसी से बनता है, दूसरे वाले क्वेश्चन से। पहला और दूसरा, तीसरा भी इंपॉर्टेंट है। दूसरा जो हमारे पास लिखा हुआ है वो क्या लिखा है कि जब b square minus four a c equal to zero आ जाए, मतलब जो यहां पर b square minus four a c की वैल्यू ये है, ये जीरो के बराबर आ जाए। जीरो के बराबर आएगा तो देखो क्या होगा, लिखते हैं यहाँ पे इसकी जगह जीरो लिख देते हैं, minus b plus minus under root के अंदर ये वैल्यू अगर जीरो के बराबर आ गई, ठीक, बटे में क्या है टू ए, तो x बराबर क्या हो जाएगा माइनस बी, ये प्लस माइनस के साथ रूट जीरो की वैल्यू जीरो ही होगी, तो एक बार हम प्लस रूट जीरो ले लेते हैं, मान लो रूट जीरो ही लिखा रहने देते हैं, एक बार हम माइनस रूट जीरो लेते हैं, क्योंकि दोनों ही लिखते हैं, प्लस माइनस दोनों चिन्ह लेते हैं। एक बार हमने प्लस के साथ रूट जीरो ले लिया, एक बार माइनस के साथ रूट जीरो ले लिया। रूट जीरो की वैल्यू क्या होती है, जीरो ही रहती है, मतलब ये क्या आ जाएगा पहला वाला मूल माइनस का बी अपॉन टू ए, ठीक, क्योंकि रूट जी का कोई मतलब नहीं। ऐसे माइनस रूट जीरो का भी कोई मतलब नहीं, इसका दूसरा मूल भी क्या आ जाएगा माइनस का बी बटे टू ए। तो यहां से हम देख सकते हैं कि यक्स के जो दो मान आए minus b upon two a minus b upon two a, वो समान आए, वैल्यू हमेशा बराबर आएगी। तो जब भी b square minus four a c की वैल्यू जीरो के बराबर हो जाएगी, रूट के अंदर जीरो आ जाएगा, ये minus b upon two a minus b upon two a बराबर आने वाले हैं, दोनों मूल समान होंगे। तो मूल कैसे होते हैं, मूल समान होते हैं। इसी पर क्वेश्चन बनता है, इसके क्वेश्चन भी हम लगा लेंगे, मूल समान है। ये तीन कंडीशन है मूलों की प्रकृति पर। मूलों की प्रकृति का मतलब है कि रूट्स जो होंगे, जो रूट्स मतलब कि मूलों के जो हल हो, मतलब कि समीकरण के जो हल होंगे, जो हल आएगा उसकी नेचर कैसा होगा, प्रकृति वाइज उसका कैसा नेचर होगा। नेचर गणित की भाषा में हम संख्याओं पर जाएंगे तो संख्याएं वास्तविक होंगी या वास्तविक नहीं होगी, या समान प्रकार की वास्तविक संख्या होंगी। ये आएंगे मूल वास्तविक ही, दो समान वास्तविक मूल होंगे। मूल तो वास्तविक आएंगे क्योंकि रूट तो हट ही गया है, रूट जीरो कोई मतलब ही नहीं, रूट के अंदर कोई निगेटिव तो रहेगा नहीं, मूल तो वास्तविक होंगे लेकिन समान होंगे, सेम प्रकार के आएंगे। दो आया तो दूसरा भी दो, माइनस चार आया तो माइनस चार, माइनस का आठ आया तो वो भी माइनस आठ, सेम रहेंगे। ये बात हो गई। तो बेसिक बेसिक से यही तीन चीजें हैं हमारे पास मूलों की प्रकृति में। कैसा क्वेश्चन बनता है, पहला क्वेश्चन इस पे लगाते हैं। समीकरण three x square minus two x plus one by three equal to zero का विविक्तकर ज्ञात करो, फिर मूलों की प्रकृति ज्ञात करो, यदि वे वास्तविक है तो उन्हें ज्ञात करो।
तीन चार चीजें निकालनी है, सब निकाल लेंगे। इस बार थोड़ा समीकरण भी अलग टाइप का लिया है, वन बाई थ्री कुछ ले लिया है, ताकि इसका भी आपको डाउट खत्म हो जाए, कुछ बटे में लिखा है तो कंफ्यूज ना हो। ठीक है, हल करते हैं। कह रहा है two three x square, three x square minus का टू एक्स प्लस का one by three equal to हमने जीरो ले लिया। एक काम तो ये कर सकते हैं कि हम थ्री का एलसीएम लें और द्विघात समीकरण कुछ बन जाएगा और थ्री जो एलसीएम में नीचे आएगा इक्वल टू जीरो। एक हम डायरेक्टली तुलना कर सकते हैं, आप सीधे तुलना करो वो ज्यादा आसान रहता है। A x square plus b x plus c से तुलना करते हैं इसकी, क्योंकि हमें विविक्तकर निकालना है और विविक्तकर निकालना अभी हमने सीखा वो b square minus four a c के बराबर होता है। तुलना करते हैं तो ए बराबर कितना है तीन, बी बराबर कितना है माइनस दो, चिन्ह के साथ लेना है माइनस दो, सी बराबर कितना है एक बटे तीन। विविक्तकर निकालते हैं, विविक्तकर क्या होता है डी, डी बराबर क्या होता है b square minus four a c. D को देखकर ही हम बताते हैं कि क्या है कंडीशन। अगर डी हमारे पास क्या है सर, डी हमारे पास अगर जीरो से छोटा है या डी जीरो से बड़ा है या डी जीरो के बराबर है, तीन ही कंडीशन होती है। ये डी क्या है विविक्तकर है, जीरो से अगर ये बड़ा है तो हमारे पास कैसे आएंगे, वास्तविक रहते हैं मूल, वास्तविक मूल रहेंगे और भिन्न भिन्न रहेंगे, मतलब दोनों अलग अलग आएंगे, भिन्न लिख देते हैं भिन्न, ठीक, भिन्न भिन्न रहेंगे। यहां भी मूल वास्तविक होंगे, वास्तविक मूल होंगे, लेकिन क्या होगा ये भिन्न भिन्न ना होके समान प्रकार के मूल, ये भाई नीचे वाली कंडीशन में लिखना है, या तो वास्तविक मूल नहीं होंगे, वास्तविक मूल नहीं होंगे क्योंकि जीरो से छोटा है। अरे जीरो से छोटा डी की वैल्यू आएगी तो सीधी सी बात है डी कहाँ है, ये b square minus a c, या माइनस की वैल्यू बनेगी, माइनस की बनेगी वास्तविक होएगी नहीं, तो वास्तविक मूल नहीं होगा। और यहाँ पर क्या होगा, होगा तो वास्तविक ही, लेकिन जो भिन्न भिन्न थे सर वो हमारे पास समान हो जाएंगे, दोनों सेम प्रकार के मूल आ जाएंगे। यही तीन कंडीशन है। डी की वैल्यू निकाल लेते हैं, बी का स्क्वायर मतलब माइनस दो का स्क्वायर फोर, ए की वैल्यू हमारे पास क्या है तीन, सी की वैल्यू क्या है वन बाई थ्री, थ्री से थ्री को उड़ा लो, डी बराबर क्या आ गया चार माइनस चार, तो डी बराबर क्या आ गया जीरो। डी बराबर जीरो कौन सी कंडीशन है, थर्ड वाली की मूल वास्तविक होंगे और समान होंगे, अतः समान वास्तविक मूल प्राप्त होंगे, वास्तविक मूल प्राप्त होगा। ठीक, हमें कैसा मूल प्राप्त होगा, समान वास्तविक मूल प्राप्त होंगे। ये तो विविक्त कर आ गया, क्या निकालना फिर मूलों की प्रकृति ज्ञात करो, प्रकृति वही, अतः समान वास्तविक मूल प्राप्त होंगे, सीधा है, प्रकृति भी हो गई। अब क्या निकालना है, यदि वे वास्तविक है तो उनकी ज्ञात करो, हाँ वास्तविक तो है, उन्हें ज्ञात भी करना है तो सीधे सीधे नदाचार सूत्र लगा देते हैं, आराम से लगा सकते हैं। x बराबर क्या होता है माइनस का b plus minus under root के अंदर b square minus four a c upon two है। धनाचार लगाने का फायदा यहाँ पर क्या है? फायदा सर ये है b square minus four a c हम पहले ही निकाल कर बैठे हैं, b square minus four a c zero के बराबर आया, डायरेक्टली पुट कर लेंगे। माइनस बी कितना हो जाएगा, सब तुलना करके भी रखे, माइनस बी तो बी की वैल्यू माइनस टू है, माइनस एक पहले से था तो minus minus two plus minus under root के अंदर जीरो और बटे में टू ए, ए की वैल्यू हमारे पास कितनी है, ए की वैल्यू तीन है, तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा, माइनस माइनस प्लस तीन दो, प्लस माइनस जीरो वो जीरो ही हो जाएगा, तीन दूना छः हो जाएगा, तो x बराबर कितना आ जाएगा सर, x बराबर आ जाएगा एक बटे तीन, मतलब दोनों मूल क्या होंगे, एक बटे तीन के बराबर ही होंगे। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि ये दो तीन हो गया सीधा छः और ये केवल हो गई दो, तो दो बटे छः मतलब एक बटा तीन, x की वैल्यू एक बटे तीन, तो जो मूल आएंगे वो क्या होंगे, एक बटे तीन, मतलब दोनों मूल बराबर आएंगे, एक बटा तीन पहला मूल, दूसरा मूल भी एक बटा तीन ही होगा, समान मूल होंगे तो एक बटे तीन वैल्यू हो जाएगी। क्लियर है सभी को? ये विविक्त कर कर क्वेश्चन बनता है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सेम एक क्वेश्चन और इसी प्रकार पे बनता है जिसमें कह देता है कि दोनों मूल बराबर है, तब एक किसी का मान निकालने को बोल देगा, यहाँ के लिखा है, कभी अल्फा लिख देगा, कभी बीटा, कभी कुछ भी लिख देगा और कह देगा इसका मान ज्ञात करो। और आपको एक चीज पता है, किसी भी अगर द्विघात समीकरण में उनके मूल बराबर है, मूल बराबर होने की कंडीशन यही होती है, मूल समान होने की कंडीशन यही होती है कि उसका विविक्तकर जो होता है वो जीरो के बराबर होता है, जो डी होता है वो जीरो के बराबर होता है, b square minus four a c zero के बराबर होगा। लिखा है यहां पर, चले अगर हल करें इसको तो हमें समीकरण दिया गया है टू एक्स स्क्वायर प्लस का के एक्स प्लस का थ्री इक्वल टू जीरो। अगर हम व्यापक समीकरण से तुलना करें तो ए बराबर टू है, बी बराबर के है और सी बराबर तीन है, ठीक यही है। अब क्वेश्चन में अगर देखो तो कह रहा है कि दो बराबर मूल है, लिखते हैं चूंकि समीकरण के मूल बराबर है, लिख देते हैं, पूरी बात लिख ही देते हैं, क्या दिक्कत है। अगर मूल बराबर है तो d बराबर सर क्या होगा, उसका विविक्तकर जो होगा वो जीरो होगा। D मतलब होता है sir b square minus four a c equal to zero होगा। B की वैल्यू है हमारे पास क्या है, b की value k square minus four a c four, a की वैल्यू क्या है टू, तो फोर मल्टीप्लाई टू, सी की वैल्यू क्या है तीन, तीन इक्वल टू जीरो, तो के स्क्वायर माइनस चार दूना आठ त्रिक चौबीस इक्वल टू जीरो, तो के स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा चौबीस, के की वैल्यू क्या हो जाएगी सर, हो जाएगा अंडर रूट के अंदर, ये प्लस माइनस के साथ आएगा क्योंकि स्क्वायर लगा है, तो प्लस माइनस अंडर रूट चौबीस, चौबीस को कुछ लिख सकते हैं क्या, छह चौको चौबीस होता है, तो के बराबर हो जाएगा प्लस माइनस अंडर रूट छह गुणे चार लिख सकते हैं, छह चौको चौबीस, चार को हम रूट सीधे रूट से बाहर कर लेते हैं तो ये टू हो जाएगा plus minus two root six.
तो 24 को हम टू रूट सिक्स लिख सकते हैं, दो दूना चार छंग चौबीस, क्योंकि छह चौको चौबीस लिखा और चार क्या होता है, वर्गमूल चार दो होता है, तो उसको बाहर कर लिया, छह की कोई वैल्यू नहीं पता है अभी, तो रूट छह लिख दिया। तो के के दो मान आ गए plus minus root two root six, मतलब यहाँ पर जो के के दो मान के लिए क्या होगा, इसके मूल बराबर होंगे। जब के की वैल्यू प्लस का टू रूट सिक्स हो चाहे माइनस का रूट टू सिक्स हो, दोनों के लिए यहाँ पर इसके क्या होंगे, मूल बराबर होंगे। के के दो मान हो गए two root six comma minus का टू रूट सिक्स, ये दो मान हमारे पास के के निकल आए। ये इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा। यही एक क्वेश्चन बनता है, कभी कह देगा मूल बराबर है, जब मूल बराबर कह देगा तो बस इसको डिस्क्रिमिनेंट जो होगा, जो विविक्तकर होगा, इसको इक्वल टू जीरो कर देना, बस वहां से एक ना एक वैल्यू निकल आएगी। चाहे यहाँ पे के दिया है, कभी कुछ और दे देगा, पी दे देगा, टी दे देगा कि टी की वैल्यू निकालो तो टी की वैल्यू निकाल देना, के टी उससे क्या दिक्कत है यार, करना तो हमें सेम कॉन्सेप्ट से है, ठीक है। तो अब फिनिश हो गया, ठीक है, उतने टाइम फिनिश कर दिया था हमने, एक टॉपिक रह रहा था। तो 4.3 में ये लास्ट चीज रह रही थी, बस इतनी चीज 4.3 में हमें सीखनी है, जो मूलों की प्रकृति पे है वो मैंने पूरी एक्सप्लेन कर दी है, इससे बाहर से कोई क्वेश्चन नहीं बनेगा, इसी में सब कुछ हो जाएगा जो मैंने आज पढ़ाया है, पूरा द्विघात इतने में ही हो जाएगा। एक बार आप रिवाइज करके जाना अपने एग्जाम देने से पहले, और फिर आप वहां देखना जाके कि सब कुछ हमें बताया था सर ने, जो क्वेश्चंस वहां पर आए हुए हैं, ठीक है। तो कैसा था वन शॉट जरूर मुझे बताना, और किसने पूरा देखा ये भी बताना है कि एक ही बार में सब पूरा कंप्लीट किया, क्योंकि ज़्यादा लंबा नहीं था ये वन शॉट, एक डेढ़ घंटे का था, आराम से बैठ सकते हो। और एग्जाम जब आएगा तो वहां पर भी आपको बैठना ही होगा। तो जरूर हमें कमेंट करके बताओगे कि कैसा वन शॉट लगा आपको। मैं सभी के कमेंट बाद में जरूर पढ़ता हूँ, मुझे अच्छा लगता है जब बच्चे वहाँ कमेंट करते हैं और मैं उनको जरूर पढ़ता हूँ, ठीक है। मैं रिप्लाई भी कर सकता हूँ, तो मैं आप जब वहाँ करेंगे सभी के नाम मुझे दिखेगा तो मैं अगले दिन जरूर उनका नाम लूँगा और बोलूँगा कि हाँ उसने कमेंट किया था। अगला वन शॉट आपको हम बहुपद का ही देंगे और चैप्टर वाइज सारे ही आएंगे, परेशान ना हो, मैं सारे ही कराऊंगा, आपको सब कुछ अच्छे से कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। मिलते हैं अगले वन शॉट के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।